प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी को मेरा नमस्कार। और आज हम चर्चा करेंगे योग एंड HOLISTIC HEALTH, जो आपका पेपर है उसकी आज हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको नमस्कार करता हूँ, प्रणाम करता हूँ और आप सभी का इस व्याख्यानमाला में स्वागत करता हूँ। तो देखिए, आज वर्ल्ड लॉफ्टर डे है, यानी विश्व हास्य दिवस है, यानी फर्स्ट संडे इन मई, मई महीने के पहले संडे को ये हास्य डे मनाया जाता है। और अब की बार 2024 में ये 5 मई का लॉफ्टर डे है, वर्ल्ड लॉफ्टर डे, विश्व हास्य दिवस। क्यों है? क्योंकि लोग हंसना भूल गए हैं। जो हंसेगा वो बीमारियों में कभी नहीं फंसेगा। तो चलिए, HOLISTIC HEALTH का हमारा ये पेपर और इसी पर आज हम महामैराथन की तरह से इसको एक घंटे में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो पेपर का टाइटल है उसके बारे में हम जान लेते हैं, फिर आगे हम चर्चा करेंगे। तो HOLISTIC HEALTH, योग के बारे में आप सब जानते हैं। योग मतलब अकेला योग नहीं है, उसमें आसन, प्राणायाम, मुद्रा, बंध, ध्यान, षटक्रम, है ना, यम, नियम, ये सब चीजें उसमें इंक्लूड होती हैं। इसकी चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं। और HOLISTIC HEALTH का मतलब होता है समग्र स्वास्थ्य, यानी समग्र स्वास्थ्य या संपूर्ण स्वास्थ्य या पूर्णतावादी या अखंड या सर्वांगीण, है ना, कहते हैं ना इसका सर्वांगीण विकास, यानी शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, तभी माना जाता है ना सर्वांगीण विकास। तो इसी तरह से HOLISTIC HEALTH भी तभी मानी जाती है जब आप शारीरिक, मानसिक, है ना, भावनात्मक, आध्यात्मिक, सामाजिक सभी तरह से समग्र रूप से जब आप स्वस्थ हो, है ना, चारों तरफ से आप स्वस्थ हो, तभी उसे HOLISTIC HEALTH कहा जाता है। तो योग और HOLISTIC HEALTH की जो यूनिट है उनके बारे में हम जान लेते हैं, उनके बारे में हम सुनेंगे। तो देखिए, सबसे पहली जो यूनिट है concept of body HOLISTIC HEALTH and disease. तो सबसे पहले है कि जो शरीर है इसका क्या कंसेप्ट है, है ना, हमारी जो बॉडी है, हमारा जो देह है, हमारे जो शरीर है, आ, जो हमारा स्थूल शरीर है, इसका क्या कंसेप्ट है, इसकी क्या अवधारणा है और कौन-कौन सी रिलेटेड डिजीज हैं और क्या इसका समग्र स्वास्थ्य है। तो ये आपकी यूनिट है। तो सबसे पहले meaning and definition of HOLISTIC HEALTH. तो देखिए, समग्र स्वास्थ्य को हम थोड़ा सा जान भी चुके हैं, पुनः फिर जान लेते हैं।
कि समग्र का मतलब होता है पूर्ण रूप से, है ना, कंप्लीट, मतलब उसके बाद कोई कमी नहीं है। कहते हैं ना मैंने सारे चेकअप करा लिए, मैं एकदम फिट हूँ, स्वस्थ हूँ, हेल्दी हूँ, है ना। तो ऐसे ही सारी तरह से चारों तरफ से, है ना, अपने आप को ठीक कर लेना या ठीक होना, वही स्वास्थ्य है। तो सबसे पहले स्वास्थ्य क्या होता है? देखिए, स्व प्लस स्थ, जो स्वयं में स्थित है, है ना, स्व प्लस स्थ। स्वास्थ्य को हम दो टुकड़ों में बांट लेते हैं, स्व प्लस स्थ, जो स्वयं में स्थित है वो स्वस्थ है। और होलिस्टिक का मतलब जो शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक, सामाजिक रूप से जो स्वस्थ है वो स्वस्थ है, ठीक है ना। डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन भी आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। और आयुर्वेद में तो कहा ही गया है, क्या कहा गया है कि समदोष समाग्नि शम धातु मल क्रिये प्रश्नांत इंद्रिय मन स्वस्थिति भीति, है ना। यानी जिसके तीनों दोष समअवस्था में हो, वात पित्त कफ, समाग्निश्य यानी उसकी जो अग्नियां हैं, है ना, कितनी अग्नियां मानी गई हैं? तेरह अग्नियां हैं। सात धातु अग्नि जो हमारी धातुएं होती हैं, पांच भूताग्नि, पृथ्वी अग्नि, जल वायु आकाश, और एक जठर अग्नि, टोटल तेरह अग्नि आयुर्वेद में मानी गई है, वो समअवस्था में होनी चाहिए। समधातु यानी आपकी जो सात धातुएं हैं, कौन कौन सी सात धातुएं हैं आपको पता होना चाहिए। जो भी हम भोजन खाते हैं उसे सबसे पहले रस बनता है, है ना, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र। समदोष है समाग्नि समधातु, यानी ये सातों धातुएं समअवस्था में होनी चाहिए। मल क्रिया, है ना, जो भी मल निष्कासन की क्रिया है वो ठीक होनी चाहिए ना। मल मूत्र, है ना, त्वचा से भी हमारी गंदगी निकलती है, तो ये सारे जो ऑर्गन्स हैं जो हमारे शरीर की गंदगी को बाहर निकालते हैं वो ठीक होने चाहिए। समदोष है समाग्नि सम धातु मल क्रिय प्रशांत इंद्रिय मन, आपकी जो इंद्रियां हैं, है ना, सभी इंद्रियां, पांच हमारी ज्ञानेंद्रियां हैं, पांच हमारी कर्मेंद्रियां हैं और एक हमारी हमारा मन है वो उभयेंद्रिय है। टोटल ग्यारह इंद्रियां हैं, तो वो क्या होनी चाहिए? प्रसन्न होनी चाहिए ना। प्रसन्नांत इंद्रिय मन स्वस्थ इति विधि, वो व्यक्ति स्वस्थ। बहुत ही होलिस्टिक डेफिनेशन है ये, ठीक है। इस डेफिनेशन को हम होलिस्टिक डेफिनेशन कह सकते हैं of health. This is the holistic definition of health according to Ayurveda. तो ये आयुर्वेद के अनुसार है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप से जो स्वस्थ है वो स्वस्थ है।
अब आगे हम बढ़ते हैं। तो देखिए यज्ञिक concept of body from Taittiriya Upanishad. एक हमारा उपनिषद है तैतरीय, है ना, आपने सुना होगा ना, ईस्केन, कठ, कठोप, प्रश्नोपनिषद, मांडुक्य, मंडुक्य, ऐतरीय, तैतरीय, है ना। तो जो तैतरीय उपनिषद है इसके अंदर कंसेप्ट दिया गया है किसका, पंचकोश का। तो देखिए जो तैतरीय उपनिषद है ये उपनिषद वरुण और भृगु की कहानी से रिलेटेड है ना। महर्षि वरुण है और उनका बेटा भृगु है, उसकी कहानी से रिलेटेड है। और इसमें तीन वल्ली हैं, शिक्षावल्ली, ब्रह्मानंद वल्ली और भृगु वल्ली, ठीक है। तो इसी के अंदर पंचकोश के उदाहरण का कंसेप्ट है, क्योंकि भृगु जो है वो जानना चाहते हैं, वो ब्रह्म के बारे में जानना चाहते हैं, जीवन के बारे में जानना चाहते हैं। तो उनके पिता जो है वरुण, वो कहते हैं कि भाई तपस्या करो आप, है ना। तो तपस्या के बाद उन्हें आनंद की प्राप्ति होती है, ब्रह्म की प्राप्ति होती है, और तभी वो शरीर के बारे में जानते हैं। तो महर्षि भृगु ने ध्यान रूपी तप से शरीर के पंचकोशों का रहस्य जान लिया था। तो पंचकोश कौन से हैं? अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश। ये नेट के एग्जाम में भी एक बार सीक्वेंस इसका पूछा था। अन्नमय, प्राणमय, मनोमय, विज्ञानमय और आनंदमय, ये क्या है? पंचकोश है। तो अन्नमय शरीर क्या है? स्थूल शरीर है जो दिखाई देता है, ग्रॉस बॉडी है, है ना, जो पंच महाभूत से बना है, पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु, आकाश। अनुभव कर सकते हैं इसको, है ना, अनुभव होती है इसमें चीजें, भूख, प्यास, सर्दी, गर्मी, है ना, कोई जानवर काटता है तो भी हमें पता चलता है, ठीक है। तो हमारा क्या है ये? अन्नमय कोश। दूसरा प्राणमय कोश, श्वास प्रश्वास और जो भी चेष्टाएं होती हैं वो प्राणमय कोश से रिलेटेड है। तीसरा है मनोमय कोश। तो मनोमय कोश में क्या है? ये विचारों से बना हुआ है और प्राण से भी सूक्ष्म है, ठीक है, उससे भी सूक्ष्म है, यानी सभी परतें सूक्ष्म होती चली जाती हैं। फिर है विज्ञानमय कोश, अति सूक्ष्म है, बुद्धि का पर्याय है, और जैसे होता है ना शुद्ध बुद्ध खो जाना, किसी और ही संसार में खो जाते हैं हम, है ना, कहते हैं ना दूसरी दुनिया में आ गया मैं। शरीर इंद्रियों को भूल जाता है ना आदमी, ना शरीर है, ना इंद्रियां हैं, ना मन है, तो वो विज्ञान में शरीर है, ठीक है। आनंद में क्या होता है? आनंद में का मतलब होता है अपने ही स्वरूप में प्रतिष्ठित हो जाना, है ना। योग सूत्र में भी कहा है ना, तीसरा जो सूत्र है, तदा द्रष्टु स्वरूप आस्थानम, कि जब चित्तवृत्तियों का निरोध कर लेता है, यानी योग को सिद्ध कर लेता है, तब व्यक्ति क्या होता है, अपने स्वरूप में स्थिर हो जाता है, ठीक है। तो आनंदमय कोश में यही होता है, व्यक्ति अपने स्वरूप में प्रतिष्ठित हो जाता है, है ना। और ये शरीर की है ना स्थूल से सूक्ष्म परतें हैं, पांचों जो परतें हैं स्थूल है, फिर सूक्ष्म, उससे सूक्ष्म, उससे सूक्ष्म, उससे सूक्ष्म, सूक्ष्म होती चली जाती हैं, ठीक है। तो देखिए अन्न में जो कोश है उसका जो गुण है वो क्या है? जन्म मृत्यु है, उसका जन्म होता है, मृत्यु होती है अन्नमय कोश का। फिर प्राणमय में क्या होता है? भूख प्यास का आभास होता है, ठीक है। और ऐसे मनोमय में क्या होता है? मोह होता है, भ्रम होता है, दुख होता है। तो अन्नमय जो शरीर है वो स्थूल है और भौतिक शरीर का निर्माण इसमें होता है, है ना। यानी स्थूल शरीर भी कह सकते हैं, भौतिक शरीर भी कह सकते हैं। और जो प्राण में प्लस मनोमय और विज्ञान में जो तीन कोश हैं वो सूक्ष्म सूक्ष्म शरीर हैं या लिंग शरीर से रिलेटेड है, है ना। अन्नमय जो कोश है किससे रिलेटेड है? स्थूल शरीर से रिलेटेड है, भौतिक शरीर से रिलेटेड है। प्राण में, मनोमय, विज्ञान में अगले जो तीन है वो किससे रिलेटेड है? सूक्ष्म शरीर या लिंग लिंग शरीर से है। और आनंद में जो कोश है वो कारण शरीर या करण शरीर से है ना। तीन तरह के शरीर बताए ना, स्थूल, सूक्ष्म और कारण शरीर। तो तीनों का हमने संबंध पंचकोश से भी जान लिया। तो शरीर की जो जागृत अवस्था होती है वो तीनों प्रकार के शरीर से रिलेटेड होती है, है ना। तीन शरीर उसमें कार्य करते हैं। स्वप्नावस्था जो होती है वो सूक्ष्म और कारण शरीर से रिलेटेड होती है। और सुषुप्ति या गहरी निद्रावस्था होती है, है ना, वो आनंदमय कोश की अवस्था होती है। तो ये सामान्य हमने फाइव सेट्स के बारे में जाना, सेट्स है ना, शरीर के जो आवरण है पांच, उनके बारे में हमने जाना। इनको अगर आपको विस्तार से थोड़ा और जानना है और बाइलिंगुअल जानना है हिंदी और अंग्रेजी में, तो आप योगसार पुस्तक में सबसे अंतिम जो यूनिट है उसमें पंचकोश की अवधारणा को स्पष्ट किया गया है, वहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हैं, जान सकते हैं। आप सभी के पास पुस्तकें भी अवश्य होंगी। आगे मैं चर्चा करूं कंसेप्ट ऑफ आदि एंड व्याधि। आदि और व्याधि का कंसेप्ट दिया गया है। तो देखिए आदि और व्याधि की मैं बात करूं तो आदि क्या होती है, ये पूरा जो कंसेप्ट है योग वशिष्ठ जो पुस्तक है उसके अंदर दिया गया है, ठीक है। तो योग वशिष्ठ सार में भी आप देख सकते हैं या योग सार जो पुस्तक है उसमें भी आप देख सकते हैं, योग वशिष्ठ का जहाँ जिक्र आता है आदि और व्याधि। तो आदि और व्याधि को संयुक्त रूप से मनोकायिक या मनोदैहिक रोग भी कहते हैं, ठीक है। मनोकायिक या मनोदैहिक रोग भी कहते हैं, ठीक है। अंग्रेजी में इसे साइकोसोमेटिक भी कहते हैं, साइकोसोमेटिक।
आदि का मतलब क्या होता है? साइकिक यानी मानसिक रोग, ठीक है। व्याधि का मतलब क्या होता है? शारीरिक रोग। आदि का मतलब क्या होता है? मानसिक रोग, साइकिक, है ना, जैसे तनाव, अवसाद, डिप्रेशन, है ना, जो भी मेंटली डिसऑर्डर है वो सभी इसी में आती हैं आदि में, है ना। व्याधि की अगर मैं बात करूं तो व्याधि में क्या आता है? जो भी शारीरिक रोग रोग होते हैं ना, खांसी, जुकाम, बुखार, टीबी, अस्थमा, कैंसर, फोड़ा, फुंसी, उल्टी, दस्त, ये सभी क्या है? व्याधि में आते हैं, ठीक है। तो जो भी शारीरिक रोग होते हैं जो दिखाई देते हैं स्पष्ट रूप से वो व्याधि में है, और जो मानसिक रोग होते हैं, मेंटल डिसऑर्डर होती हैं, वो आधि में आती हैं। तो पूरा कंसेप्ट जो है किसमें दिया गया है? योग वशिष्ठ पुस्तक में दिया गया है। <clears throat> कई बार मानसिक रोगों से शारीरिक रोग होते हैं, यानी आदि से कभी व्याधि हो जाती है, कभी शारीरिक रोगों से मानसिक रोग हो जाते हैं। यानी आपको जैसे खांसी है, जुकाम है, बुखार है, लंबे समय तक रहते हैं, टीबी है, डायबिटीज़ है, दस्त है, उल्टी है, कोई भी शारीरिक रोग है लंबे समय तक रहता है तो धीरे धीरे फिर वो जीर्ण रोग बन जाता है ना। एक क्रोनिक होते हैं, एक एक्यूट होते हैं, है ना। एक्यूट तीव्र रोग होते हैं, क्रोनिक होते हैं जो <clears throat> लंबे समय तक जीर्ण रोग होते हैं, जो लंबे समय तक रोग बना रहता है। जैसे खांसी लंबे समय तक बनी रहती है तो क्या बन जाती है? टीबी बन जाती है। और टीबी बनने से क्या होता है, फिर धीरे धीरे व्यक्ति मानसिक रूप से परेशान होने लग जाता है, उसे मानसिक रोग भी घेर लेते हैं। तो महर्षि वशिष्ठ भगवान श्री राम को बताते हैं आदि व्याधि के कॉन्सेप्ट के बारे में कि कई बार आदि से व्याधि और व्याधि से आदि उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। आगे है कंसेप्ट ऑफ त्रिगुणाज, <clears throat> तीन गुण, यानी व्यक्ति के अंदर सतोगुण है, रजोगुण है और तमोगुण है, ठीक है। सत्व, रजो और तमस, तीन प्रकार के गुण प्रत्येक व्यक्ति में होती है। इस धरती पर मतलब पूरी पृथ्वी जो है वो त्रिगुणात्मक है, हर व्यक्ति त्रिगुणात्मक है, लेकिन एक प्रबल होता है, यानी किसी में सतोगुण होता है, किसी में रजोगुण होता है, किसी में तमोगुण होता है। कोई व्यक्ति सतोगुण प्रधान होता है, कोई व्यक्ति रजोगुणी होता है, कोई तमोगुणी होता है। <clears throat> तो देखिए गीता में भी बहुत अच्छे से भगवान श्री कृष्ण बताते हैं, सतोगुणी व्यक्ति की विशेषताएं बताते हैं, रजोगुणी की विशेषताएं बताते हैं, तमोगुणी की विशेषताएं बताते हैं। तो आपके सबके पास एक पुस्तक होगी गीता योग अमृत, उसके अंदर ये कंसेप्ट दिया हुआ है, उसमें आप देख सकते हैं, है ना। एक अध्याय भी है ना, कौन सा अध्याय है गीता का बताना जिसमें त्रिगुण की चर्चा की गई। आप आ, इस पे कमेंट बॉक्स में लिखना, मुझे पता चल जाएगा कि आप सबने इस वीडियो को ध्यानपूर्वक सुना है, समझा है, ठीक है। कि त्रिगुण का कॉन्सेप्ट जो है वो गीता के कौन से अध्याय में दिया गया है। <clears throat> तो सतो त्रिगुण का मतलब तीन गुण, त्रि का मतलब तीन और गुण का मतलब विशेषता है ना, गुण विशेषता होती है ना, क्वालिटीज, थ्री क्वालिटीज। तो सतोगुणी व्यक्ति कौन होते हैं? जो भी धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, जो भी अच्छे व्यक्ति होते हैं, जो भी साधु प्रवृत्ति के व्यक्ति होते हैं, जो सच्चे इंसान होते हैं ना, वो सतोगुणी होते हैं। रजोगुणी कौन होते हैं? जो ज़्यादा एक्टिव होते हैं, जो ज़्यादा क्रियाशील होते हैं ना, जो भी घूमने फिरने वाले, मौज मस्ती आनंद करने वाले सतोगुणी होते हैं। धार्मिक विचारधारा के लोग, पूजा पाठ करने वाले लोग, शांत प्रिय लोग, वो कौन होते हैं? सतोगुणी व्यक्ति होते हैं। सतोगुणी व्यक्ति सफ़ेद वस्त्रों को पसंद करते हैं, सफ़ेद चीज़ों को पसंद करते हैं। तमो, तमोगुणी व्यक्ति ना, सॉरी, रजोगुणी व्यक्ति किसको पसंद करते हैं? लाल चीज़ों को पसंद करते हैं ना, ज़्यादा अग्रेसिव चीज़ों को पसंद करते हैं। और रजोगुणी रजोगुणी हो, सॉरी, तमोगुणी तमोगुणी कौन होते हैं? तमोगुणी होते हैं जो आलस्य में रहते हैं, निठल्ले रहते हैं, सोते रहते हैं, आराम करते रहते हैं, रेस्ट करते रहते हैं, राक्षसी प्रवृत्ति के लोग कह सकते हैं, जिन्हें ब्लैक पसंद है, जिन्हें अंधेरा पसंद है, इस तरह के लोग होते हैं। ठीक है, तो ये मैंने थोड़ी सी गुण विशेषताएं बताई। हालांकि अगर हम फुल डे की भी माने तो देखिए जैसे जैसे शाम होती है तो हमारा तमोगुण है भी हमारे अंदर होता है, तभी हमें निद्रा आती है। फिर मैं सुबह हम उठते हैं तो हम सतोगुणी होते हैं, क्योंकि उस समय हमारे ब्रह्म मुहूर्त होता है, विचार पवित्र होते हैं, दिव्य होते हैं, शुद्ध होते हैं, तो हमारा जो स्वभाव है वो सतोगुणी होता है। और फिर जैसे हम दिन में होते हैं तो वहाँ पर है ना क्या होता है, रजोगुणी होते हैं हम। तो अगर हम 24 घंटे के हिसाब से देखें तो भी हमारी तीनों प्रकृतियाँ ऊपर नीचे होती रहती है ना। कभी हम सतोगुणी, हमारे ऊपर सत्वगुण हैवी होता है, कभी रजोगुण और कभी तमोगुण। हालांकि अगर कॉमन कैटेगरी करें तो तीन कैटेगरी के व्यक्ति मिल सकते हैं, इसमें पर्सनैलिटी को भी जोड़ सकते हैं ना, थ्री टाइप ऑफ पर्सनैलिटी है ना गीता के अकॉर्डिंग, सतोगुणी व्यक्ति, एक रजोगुणी व्यक्ति और तीसरे तमोगुणी व्यक्ति। इनके बारे में बहुत विस्तार से बताया है। अब आगे बात करते हैं पंच महाभूत। पंच का मतलब होता है पांच, महाभूत, महाभूत क्या है? पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु और आकाश। ये क्या है? पंच महाभूत है, क्योंकि हमारा शरीर है वो पंच महाभूत से ही निर्मित है और प्राकृतिक चिकित्सा का सिद्धांत भी है क्या कि जब पंच महाभूतों में इम्बैलेंस होता है, असंतुलन होता है, तभी कोई ना कोई रोग उत्पन्न होता है। तो प्राकृतिक चिकित्सा में इन्हीं पंच तत्वों को आधार मानकर शरीर का उपचार किया जाता है। क्लियर? पंच महाभूत क्या है? देखिए सबसे पहला महाभूत कौन सा बना था? आकाश। ठीक है, आकाश से किस क्या तत्व उत्पन्न होता है? आकाश से बना है फिर वायु। ठीक है, आकाश में जब विकार पैदा होते हैं तब क्या बना है? वायु। वायु में जब विकार पैदा होते हैं तो क्या बना है? अग्नि। अग्नि में जब जब विकार पैदा होते हैं तो क्या बना है?
जल। और जल में विकार पैदा होते तो क्या बना है? पृथ्वी। तो इस तरह से ये पंच महाभूत की संरचना होती है, ठीक है। तो पंच महाभूतों में हमारा शरीर है। अगर हम षट चक्रों की भी बात करें तो सबसे जो मूलाधार चक्र है उसका संबंध किससे है, आपको पता होना चाहिए, मैंने कई बार आप लोगों को बताया है। उसका संबंध पृथ्वी तत्व से है ना। तो ऐसे ही आ, हमारा स्वाधिष्ठान चक्र है वो किससे है? हमारे जल तत्व से। फिर उससे ऊपर हम आते हैं तो क्या है, नाभि में जो चक्र है उसका क्या नाम है, आप खुद बताना कमेंट बॉक्स में लिख के। उसका संबंध हमारे किससे? अग्नि से है, है ना। हमारा जो अनाहत चक्र है जो दोनों सतनों के मध्य है, उसका संबंध हमारा किससे है? वायु से। और हमारे विशुद्धि चक्र का संबंध किससे है? आकाश से है, ठीक है। तो ये आ, पूरी बॉडी का आ, जो स्ट्रक्चर है वो भी हमने पंच महाभूत के अकॉर्डिंग जान लिया। अब आगे है पंच प्राण एंड their role. अगर आपको और जानना है ना पंच महाभूत के बारे में तो योगसार का जो अंतिम चैप्टर उसमें ये दे रखा है, त्रिगुण भी दे रखा है वहां पर और पंच महाभूत भी दिए हुए हैं। अब हम जान लेते हैं पंच प्राण के बारे में और उनके रोल क्या है स्वास्थ्य में और हीलिंग में। तो देखिए पंच प्राण आपको पता होना चाहिए क्या है पंच प्राण, क्या है बताइए आप। पंच का मतलब पांच और प्राण क्या है? प्राण, अपान, व्यान, उदान और समान, ठीक है। ये पांच शरीर में कहाँ कहाँ होते हैं? प्राण कहाँ होता है, अपान कहाँ होता है, नाभि से नीचे का अपान है ना। व्यान कहाँ होता है, उदान गले से ऊपर का होता है, समान नाभि से और हृदय के बीच में होता है, व्यान पूरे शरीर में होता है। जैसे ब्लड की बात करें तो जैसे खून पूरे शरीर में होता है ना, तो ऐसे व्यान पूरे शरीर में होता है। तो पंच प्राण है, आपको पता होना चाहिए किसकी क्या स्थिति है शरीर में। और पंच क्या है? उपप्राण है। कौन कौन से हैं? नाग, क्रुम, क्रिकल, देवदत्त, धनंजय, ठीक है। क्रुम कहाँ होता है? पलकों में होता है। क्रिकल जो आपको कफ होता है ना, कफ वगैरह आता है, इसमें होता है। देवदत्त जो आपको जम्बाई आती है ना, याविंग, उबासी लेते हैं, हाँ, we take in take extra oxygen, वो होता है। <clears throat> और धनंजय क्या होता है? जो आफ्टर डेथ, मृत्यु के बाद निकलता है। देखा हो ना कई बार कोई छिपकली की पूंछ कट जाती है <clears throat> तो पूंछ कई बार हिलती रहती है। ऐसे व्यक्ति की कहते हैं कि उंगली कट जाती है तो भी हिलती रहती है। आ, कई बार ये बताते हैं लोग कि जैसे मुर्गा काटते हैं तो उसकी गर्दन काट देते हैं तो मुर्गा कई देर बिना गर्दन भी घूमता रहता है। तो वो किस वजह से घूम पाता है? उसके <clears throat> धनंजय प्राण उपप्राण की वजह से। ठीक है, अब मैंने एक छोड़ दिया है नाग। नाग कहाँ होता है? नाग उपप्राण का संबंध किससे है ये आपको खुद बताना है। ठीक है, किसमें लिख के? कमेंट बॉक्स में लिख के। <clears throat> इसका मतलब आपने वीडियो को सुना है और फिर उसके बाद आपने कुछ पुस्तकों को भी खंगाला है, इससे मुझे ये पता चल जाएगा। अच्छा, अब उनका संबंध क्या है प्राण और उपप्राण का हेल्थ में और हीलिंग में? तो स्वास्थ्य में क्या संबंध है और हीलिंग, हीलिंग का मतलब क्या होता है? उपचार, है ना, सेहत बख्श, रोग हरने वाला, आरोग्यकार, इलाज, चिकित्सा, है ना, पुनः स्वस्थ हो जाना, फ्री फ्रॉम डिजीज कह सकते हैं। The natural process by which the body repairs itself, है ना, एक नेचुरल प्रोसेस होता है हीलिंग, हील करना ना नेचुरल प्रोसेस से, जिससे बॉडी अपने आप ही, कहते हैं ना, अपने आप ही अपने आप को हील करता है शरीर, अपने आप को रिपेयर कर लेती है। तो जो पंच प्राण है ये, इनमें जब इम्बैलेंस होता है तभी हमें कोई रोग होता है। जब पांचों प्राणों में संतुलन होता है, अपनी अपनी जगह पर ये रहते हैं, तब हमें कोई रोग नहीं होता है। तो हम पंच प्राण को संतुलन कैसे करते हैं? योग की अलग अलग क्रियाओं से हम इन्हें संतुलित करते हैं। ठीक है, अगर मान लेते हैं हमारा व्यान बिगड़ा हुआ है ना, तो हमें गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो, हो रही है, तो इसका मतलब हमारा व्यान जो उपप्राण है उसमें, जो प्राण है उसमें कोई प्रॉब्लम है, है ना। हमें ज़्यादा जम्बाई आ रही है तो हमारे कौन से उपप्राण में प्रॉब्लम है, है ना। अगर हमें ज़्यादा खांसी आ रही है, है ना, या ज़्यादा कफ आ रहा है तो हमारे कौन से उपप्राण में प्रॉब्लम है, है ना। हमारे पेट में दर्द है तो कौन से प्राण में प्रॉब्लम है, ठीक है। तो सभी का कहीं ना कहीं बिगड़ा हुआ है, ठीक है, उस वजह से कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम हुई है। तो इन प्राणों को और उपप्राण को अगर हम संतुलित कर लेते हैं प्राणायाम साधना से, योग से, योग की दूसरी क्रियाओं से, तो डेफिनेटली आप अपनी, आप, आपका जो शरीर है वो अपने आप ही आपको हील कर लेता है। ठीक है, अपने आप को बॉडी है अपने आप ही ठीक कर लेती है, उसमें हीलिंग पावर नेचुरल होती है। कहते हैं ना, हम योग वशिष्ठ में बताया है आदि व्याधि कॉन्सेप्ट में भी कि प्राण जब विषम अवस्था में बहते हैं, है ना, तब नाड़ियाँ भी दूषित हो जाती हैं, और नाड़ियों के दूषित होने से क्या होता है कि शरीर में रोग पैदा हो जाते हैं। तो फिर उसके बाद क्या बनते हैं? शारीरिक रोग बनते हैं, और धीरे धीरे वो शारीरिक रोग क्या बन जाते हैं? मानसिक रोग बन जाते हैं। तो इसलिए कहते हैं महर्षि वशिष्ठ कि कई बार आदि से व्याधि और व्याधि से आदि की उत्पत्ति होती है। <clears throat> अब अगला है Shat chakra and their role in health and healing. षट चक्र क्या है? षट का मतलब क्या होगा? छह। वैसे सामान्यतः कहा जाता है कि आयुर्वेद में भी कहा गया, अथर्ववेद में, अष्ट चक्रा नवद्वारा देवा नाम पुरुहृदा शरीरम तस्य हिरण्य स्वर्ग ज्योति सवर्त, कि हमारी जो अयोध्या रूपी ये देवनगरी है, हमारा जो शरीर है, इसमें आठ चक्र हैं और नौ द्वार हैं। ठीक है, अष्ट चक्रा नव द्वारा देवा नाम पुरोध्या शरीरम, ये शरीर है, ये देवों की नगरी है, अयोध्या रूपी देव नगरी है ना। एक व्यक्ति ने मेरे को बताया था जब ढोसी की पहाड़ी पे हम विजिट करने गए थे कि हमारे शरीर में दस द्वार हैं और जब हम जन्म लेते हैं तो दसवां द्वार को दाई बंद कर देती है। तो इसका मतलब आप क्या समझे, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएँ। हमारे शरीर में दस द्वार हैं, ठीक है, और मतलब जब हमारा जन्म नहीं होता है, लेकिन जब जन्म होता है, जब हम बाहरी दुनिया में आते हैं, है ना, गर्भ से निकलते हैं, तब हमारा एक द्वार दाई बंद कर देती है। एक बुजुर्ग ने मुझे बताया था, तब मुझे पता चला कि दस द्वार होते हैं हमारे जब हम माँ के गर्भ में होते हैं, लेकिन दसवां द्वार हमारा बंद कर दिया जाता है। किसके द्वारा? दाई के द्वारा। यानी दसवां दरवाजा दाई के द्वारा बंद कर दिया जाता है। वो कौन सा है, क्या नाम है उसका, आप लिख के बताइए मुझे, ठीक है। नौ तो आप सबको पता ही होगा, है ना, दो आँख, दो कान, दो नासिका के छिद्र, एक मुख, एक गुदा मार्ग और एक हमारा मूत्र मार्ग, ऐसे दस होते हैं, नौ होते हैं और दसवां बंद कर दिया जाता है, उसके बारे में आपको बताना है। तो देखिए सप्त चक्र, कहीं पर सप्त चक्रों का जिक्र मिलता है, अथर्ववेद में जैसे अष्ट चक्रों का जिक्र है, और शिव संहिता में सप्त चक्रों का जिक्र है, और हठ योग के कई ग्रंथों में छह चक्रों का जिक्र है, गोरख संहिता में छह चक्रों का जिक्र है। तो छह चक्र कौन से होते हैं? सबसे पहले मूलाधार, फिर स्वाधिष्ठान, फिर मणिपुर, ये तीनों चक्कर तो कंटिन्यू है। फिर अनाहत चार, फिर विशुद्धि पांच, ठीक है, और आज्ञा चक्कर छह। छह चक्रों का सामान्य वर्णन मिलता है, ठीक है। सातवां चक्कर की बात करूं तो मैं सहस्त्रा चक्कर, आठवें चक्कर की मैं बात करूं तो बिंदु चक्कर, ललना चक्कर या निम्न मनस चक्कर, ये हैं। तो चक्रों का भी हमारे शरीर से संबंध है। तो जो आ, हील करना जानते हैं चक्रों को, जो प्राणिक हीलिंग जानते हैं, जो रेकी जानते हैं, तो वो चक्रों को ही हील करते हैं ना। ये चक्कर जो हो रहे हैं, ये प्लेक्सस जो है, हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड है ना, उनके साथ ये संबंध है उनका ना। यानी जंक्शन ऑफ नाड़ीज कह सकते हैं ना, जंक्शन ऑफ नाड़ीज, नाड़ियों का समूह है। तो जैसे जंक्शन होता है ना मेन मेन, तो इसी तरह से जो चक्कर है हमारे शरीर में, ये विभिन्न नाड़ियों का समूह है, अलग अलग जगह से नाड़ी आकर यहाँ पर मिलती है। मतलब एक किस्म से समझ लीजिए ट्रांसफर है ये ना, ट्रांसफार्मर होता है ना, वहाँ से तार अलग अलग जगह पर जाते हैं, तो ट्रांसफार्मर खराब खराब हो जाता है तो सारी लाइन अवरोध हो जाती है, लाइट ठीक से नहीं जाती है। जब ट्रांसफार्मर को ठीक कर देते हैं तो सभी जो तार फैले हुए हैं उनमें बिजली चली जाती है, लाइट चली जाती है। तो इसी तरह से चक्कर एक शरीर का ट्रांसफार्मर है, यहाँ से अलग अलग नाड़ियाँ निकलती हैं, जाती हैं पूरे शरीर में अलग अलग चक्रों से, है ना। तो सभी चक्रों का अपना महत्व है और अलग अलग चक्र का अलग अलग कलर है, अलग अलग देवता है, है ना, अलग अलग मात्रा है, है ना, अलग अलग मंत्र है। जैसे मूलाधार का लम है, स्वाधिष्ठान का वम है, मणिपुर का रम है, है ना। ऐसे सभी के अलग अलग देवता हैं, अलग अलग रंग हैं, है ना, अलग अलग चीज़ें इसमें जोड़ी गई हैं, अलग अलग पंच महाभूत हैं, अलग अलग ज्ञानेंद्रियां हैं, अलग अलग कर्मेंद्रियां हैं। तो इन सब को अगर आपको बहुत विस्तार से जानना है तो योगसार जो पुस्तक है उसमें लास्ट में चक्रों के बारे में भी विस्तार से दिया गया है। तो आप इसमें लिख सकते हैं कि चक्रों से भी हम अपने शरीर को हील कर सकते हैं। पहले हमें चक्कर को समझना पड़ेगा ना। आपका कॉन्स्टिपेशन है तो कौन से चक्कर में आपकी गड़बड़ है, आपकी नेवल कहते हैं ना नाभि डिगी हुई है तो उसका संबंध किस चक्कर से, मणिपुर चक्कर से, तो उसको हम कैसे हील करें ना। कहीं ना कहीं मणिपुर चक्कर को ठीक किया जाता है, इसलिए आपको पेट ठीक हो जाता है ना। और आपको गुदा से संबंधित कोई रोग है तो आपका मूलाधार चक्कर खराब है ना। ऐसे ही अलग अलग चक्रों का अलग अलग संबंध है ना। तो आप ज़्यादा जानकारी योगसार पुस्तक में जो लास्ट का अध्याय है, चैप्टर है, उसमें आप पढ़ सकते हैं। सेकंड यूनिट, ये महामैराथन है, इसमें बड़ा स्पीडली हम चीज़ों को समझेंगे। मैं आपको यहाँ पर मुख्य मुख्य बातें बता पाऊंगा। अगला है causes of ill health and remedial measures, ठीक है, यानी कॉजेज ऑफ इल हेल्थ क्या है। इल हेल्थ मतलब आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, आप बीमार हैं, यानी आपका स्वास्थ्य है वो खराब स्वास्थ्य है। इल हेल्थ का मतलब खराब स्वास्थ्य है। तो खराब स्वास्थ्य के क्या कारण है, कॉजेज का मतलब होता है कारण, एंड रेमेडियल मेजर्स की उपचार के क्या तरीके हैं ना, मेजर्स क्या है, क्या पैमाने हैं, कैसे हम उसका उपचार करें, ये हमारी यूनिट है। तो potential causes of ill health क्या है, तो पोटेंशियल का मतलब होता है संभावित कारण, है ना। पोटेंशियल कॉजेज का मतलब क्या है, संभावित कारण। तो आपके खराब स्वास्थ्य का, आप बीमार हैं, उसका संभावित कारण क्या हो सकता है? तो देखिए उसमें बताया गया है, ये योग अंतराय इसमें दिए गए हैं जिनका वर्णन योग सूत्र में मिलता है। व्याधि, सत्यान, संशय, प्रमाद, आलस्य, वृत्ति, भ्रांति, दर्शन, अलबद्ध, भूमिकता, अनवस्थित तत्व, दुख दौर्मनस्य, ये मुख्य दिए गए हैं। हालांकि सारे ही हैं, नौ योग अंतराय हैं, पांच विक्षेप सहबू हैं, है ना। जो ऑब्स्टेकल्स है, बाधाएं, योग मार्ग में तो बाधाएं हैं, तो ये योग मार्ग में बाधा, इसका मतलब क्या है? आप बीमार होते हैं, है ना, मन विचलित होता है, सारी शारीरिक मानसिक समस्याएं भी हैं, तो शारीरिक मानसिक समस्याएं तो योग मार्ग में बाधा उत्पन्न करेंगी, स्पष्ट है। तो इन इनको ही मूल कारण माना गया है ना, संभावित कारण माना गया इनको, किसका? खराब स्वास्थ्य का, इल हेल्थ का। तो देखिए सत्यान क्या होता है, सबसे पहले हम जानेंगे व्याधि क्या होती है। हालांकि इसमें दिया नहीं है, व्याधि का मतलब होता है रोग, बीमारी। तो कोई भी आपको रोग हो सकता है, शारीरिक या मानसिक तौर पर जो भी रोग होता है, शारीरिक रोग हो, आदि हो, व्याधि हो, है ना, वो <clears throat> रोग का होना भी आपके लिए समस्या हो सकती है। दूसरा सत्यान, सत्यान का मतलब क्या होता है? अकर्मण्यता। अकर्मण्यता का मतलब होता है काम से मन चुराना, काम से जी चुराना। कहते हैं ना ये बच्चा बड़ा कामचोर बच्चा है, है ना, यानी उसमें उत्साह ना होना, है ना, वो ढीला ढाला काम करेगा, है ना। कई बार ऐसा कहते हैं ना कि जैसा मुल्ला था वैसी मौत पा गए, है ना। आप लिख के भेजना, मेरे ध्यान नहीं है पूरा ये, है ना। और एक और भी है ना, रोता सा बेरा लेके आया, ऐसा भी एक है कुछ, तो वो भी आप लिख के भेजना, मैं भूल गया हूँ, मुझे ध्यान नहीं है। तो मतलब ढीले ढाले बच्चे नहीं होते सत्यान, अकर्मण्यता, मुझे काम मतलब काम से जी चुराएंगे, है ना। उनको कोई काम बोल दोगे तो कहेंगे मैं पढ़ रहा हूँ, मैं सो रहा हूँ, मैं ऐसा कर रहा हूँ, मैं वैसा कर रहा हूँ, मैं नहीं जा सकता, मुझे चोट लगी हुई है, मुझे पेट में दर्द है, मुझे ये है, बहानेबाज, है ना, ये सब। दूसरा संशय, संशय का मतलब डाउट, संदेह, शक करना कि पता नहीं ऐसा होगा कि नहीं होगा ना, शक है उनको, डाउट है, मैं इस रास्ते पर चल पाऊंगा कि नहीं चल पाऊंगा, ये सब। फिर आगे है प्रमाद। पर प्रमाद का मतलब होता है लापरवाही, मानसिक लापरवाही, है ना, जानबूझ के लापरवाही वाही करना, टाल मटोल करना, ठीक है, छोड़ो ना, आज है ना, आज तो बारिश हो गई है, मैं योग नहीं करूँगा, आज है ना मैंने लेट खाना खाया, आज है ना मैं लेट उठा, आज ये हुआ, आज वो हुआ, ये सब मानसिक लापरवाही है। आलस्य, आलस्य का मतलब सुस्ती, तमोगुण, लेजीनेस। तमोगुण प्रभावी हो जाता है और सतोगुण कम हो जाता है तो उसे आलस्य आता है, है ना। तो ये भी लगभग जानबूझ के ही होता है। अगला है अविरति। अविरति का मतलब होता है भोगों में आसक्ति, ठीक है, यानी वैराग्य का अभाव या पूर्ण रूप से वैराग्य न होना, क्योंकि आप <clears throat> साधना भी कर रहे हो, स्वस्थ भी रहना चाहते हो। कई बार होता है ना व्यक्ति, भाई मैं मर जाऊंगा लेकिन जयपुर नहीं जाऊंगा, मर जाऊंगा दिल्ली नहीं जाऊंगा, मर जाऊंगा मैं वहाँ नहीं जा सकता। तो क्यों? क्योंकि आसक्ति है, मैं अपने बच्चों को नहीं छोड़ सकता, मैं ऐसा नहीं कर सकता, है ना। आप कोई डॉक्टर उनको बता दे कि बाबा दादी आपको एक सप्ताह तक ये चीज़ नहीं खानी है। अब जो इस जिस चीज़ का परहेज बता दिया वो चीज़ ज़्यादा खाने का मन करता है, और बाबा दादी क्या, छोटे बच्चे क्या, बुजुर्ग क्या, सब वही चीज़ मांगेंगे दूसरे दिन। थोड़ा सा ठीक हुआ, हाँ भाई बेटा वो थोड़ा सा <clears throat> ये ला दो मेरे को, थोड़ी सी शराब दे दो मेरे को, थोड़ा हुक्का दे दो मेरे को, थोड़ी बीड़ी दे दो मेरे को, थोड़ा सिगरेट दे दो मेरे को, है ना। कुछ भी जो उनको खाने पीने का जो भी परहेज बताया जाता है वो प्राप्त करना चाहते हैं, यानी उसका भोग करना चाहते हैं, उससे दूर नहीं जाना चाहते। तो इसका मतलब ये था कि उन्हें पूर्ण उसका वैराग्य नहीं हुआ था, है ना। तो जब तक कोई चीज़ छोड़ेंगे नहीं, उसकी आसक्ति नहीं छोड़ेंगे, तब तक हम स्वस्थ हो ही नहीं सकते। डॉक्टर कहता ना, बाबा तेरे को बताया था कि आपको शराब नहीं पीनी, आपको हुक्का नहीं पीना, आपको दमा की बीमारी है, आपको श्वास रोग है, फिर आपने पी लिया। भाई एक बार ही पिया था मैंने तो, मैं तो एक टाइम ही पीता था। कुछ महिलाओं को कहते हैं कि भाई चाय छोड़ दो, चाय नहीं पीना है सुबह सुबह। जी थोड़ी सी तो ले सकते हैं जी, इसमें तो बिना मीठे के तो ले ही सकते हैं, चलो चलो बिना दूध की तो ले ही सकते हैं, मतलब हर चीज़ के विकल्प निकाल लेते हैं। तो ये है, मतलब आसक्ति है उससे ना, उसको छोड़ नहीं सकते। जी मैं इलाज तो करा लूँगी लेकिन मेरा पति मेरे साथ होना चाहिए, है ना, मेरा फैमिली मेरे साथ होना चाहिए, मेरे बच्चे मेरे साथ होने चाहिए। तो ये आसक्ति है, मतलब अपने शरीर को नहीं देख रहे हो आप, आसक्ति को देख रहे हैं। ऐसे ही दुख, दुख क्या होते हैं? दुख तीन प्रकार के होते हैं। आध्यात्मिक दुख, जिन्हें दैहिक दुख भी कहते हैं, शारीरिक दुख भी कहते हैं, है ना। जो भी खांसी जुकाम सब ये शारीरिक दुख ही हैं, मानसिक दुख भी होते हैं। दूसरे आदि भौतिक दुख, ठीक है। आदि भौतिक दुख का मतलब जो भौतिक कारणों से होते हैं, जैसे एक्सीडेंट हो गया, कोई पशु आगे आ गया, कुत्ते ने काट लिया, बिजली का करंट लग गया, ये सब। तीसरा आदि दैविक, ये अंतर समझ लेना आप, एक होता है दैहिक जिसे आध्यात्मिक कहते हैं, और दूसरा आदि दैविक, दैविक कहते हैं ना दैवी आपदाएं। तो इसमें अधिक गर्मी, सर्दी, बाढ़, भूकंप, ज्वालामुखी, उल्का पिंड, सुनामी, ये सब इसी में आते हैं। तो तीन प्रकार के दुख हैं जिससे कोई भी अछूता नहीं है ना, और तीन प्रकार के दुखों से जो छुटकारा पा लेगा उसका योग सिद्ध हो जाएगा। दौर्मनस्य का मतलब क्या होता है कि दुर्मनुष्य का मतलब एक विक्षुब्ध विक्षुब्ध होता है ना, जैसे कोई इच्छा पूरी नहीं होती है तो व्यक्ति थोड़ा विक्षुब्ध हो जाता है ना, थोड़ा परेशान हो जाता है, थोड़ा दुखी हो जाता है, थोड़ा हिल सा जाता है, तो वो अवस्था है है ना। अगला है भ्रांति दर्शन, यानी विपरीत ज्ञान, झूठा ज्ञान, गलत ज्ञान जो होता है उसे भ्रांति दर्शन कहते हैं। कई बार होता है, अरे डॉक्टर साहब मुझे तो पता ही नहीं था, मैं तो सोचता था कि ये चीज़ ठंडी है, मैं तो मैं तो सोचता था ये चीज़ गर्म है, मैं तो इसको खा रहा था, बाद में जब पता चला ये तो बहुत ठंडी है, ये तो कफ बढ़ा रही थी, कफ कारक थी, मुझे इसको छोड़ देना चाहिए। तो ये भ्रांति दर्शन है। अलबद्ध भूमिकता यानी चित्त का एकाग्र न होना या समाधि की प्राप्ति न होना, ठीक है, अलबद्ध भूमिकता कहलाता है। मन कंसंट्रेट नहीं होता ना, चित्त कंसंट्रेट नहीं होता। अनवस्थित तत्व यानी समाधि की अस्थिर अवस्था, समाधि है वो बन जाती है लेकिन स्थिर नहीं रहती, फिर टूट जाती ना, मतलब लंबे समय तक नहीं चलती वो समाधि। अब आगे हम बात करते हैं रोल ऑफ शुद्धि प्रक्रिया in preventive and curative health. देखिए प्रिवेंटिव क्या होता है, बचाव होता है। क्योर का मतलब क्या होता है, उपचार होता है। आपने सुना होगा ना, prevention is better than cure, बचाव जो है उपचार से अच्छा होता है। तो शुद्धि प्रक्रिया जो भी होती है हमारी शुद्धि प्रक्रिया में कई चीज़ें आती है ना, षटक्रम तो है ही, इसके अलावा छोटी छोटी और भी कई शुद्धि प्रक्रियाएं होती हैं। आप आँखों का प्रक्षालन करते हैं, मुख का प्रक्षालन करते हैं, शरीर का प्रक्षालन यानी नहाते हैं, है ना, <clears throat> कान भी साफ करते हैं, आंखें भी साफ करते हैं, दातुन करके दांत भी साफ करते हैं, है ना, कानों के मैल भी निकालते हैं। तो शरीर के अलग अलग अंगों की बाहर और भीतर की शुद्धि जो क्रियाएं करते हैं, अगर पहले से वो हम कर लेते हैं तो स्वाभाविक है, पहले से हम बचाव कर लेते हैं तो हम हमें उपचार की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो शुद्धि क्रियाएं हैं वो बचाव भी करती हैं और उपचार भी करती हैं, ठीक है। शुद्धि क्रियाओं में क्या होती हैं, षटकर्म होता है खासकर, उसमें धोती, बस्ती, नेति, नौली, त्राटक, कपालभाति, है ना, ये सब शुद्धि क्रियाएं हैं। इसमें <clears throat> जल नेति है, है ना, शुद्धि क्रियाओं में वैसे सूत्र नेति है, लेकिन आजकल जल नेति भी प्रसिद्ध है जो बड़ा अच्छा काम करती है, है ना। जहाँ डस्ट बहुत ज़्यादा है, धूल मिट्टी ज़्यादा है, धुआं ज़्यादा है, है ना, जहाँ पॉल्यूटेड एरिया है, वहाँ पर जल नेति बड़ा अच्छा काम करती है, सरल क्रिया भी है। तो जल नेति है, सूत्र नेति है, रबड़ नेति है, धोती है, कुंजल क्रिया बड़ा अच्छा काम करती है। तो ये सब जो भी क्रियाएं हैं आप लिख सकते हैं। क्या करती हैं ये, ये प्रिवेंटिव भी है। प्रिवेंटिव का मतलब हमारा बचाव भी करती है। अगर हम पहले से ही अवेयर हैं, पहले से शरीर की शुद्धि कर लेते हैं, तो नहीं, पहले पहले से हमने बचाव कर लिया शरीर का, तो हमें आगे उपचार करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, है ना। आपने देखा होगा इस समय सभी को दस्त लगे हुए हैं, खासकर अप्रैल का लास्ट और मई का फर्स्ट वीक।
आपके किसी न किसी रिश्तेदार को लगे हुए होंगे, किसी जानकार को, किसी बेटे को या आपको खुद को, है ना, दस्त लगे होंगे। तो ये कुदरत करती है, क्योंकि इस समय हमारा अन्न बदलता है, इस समय हमारा शरीर बदलता है, है ना, मौसम बदलता है। और इस समय शरीर चेंजेस होते समय शरीर अपने आप को एक बार शुद्ध करना चाहता है, क्योंकि हम सर्दी से गर्मी में आए हैं ना, तो उस गर्मी को सहन करने के लिए एक बार शरीर को चेंजेस करने जरूरी होते हैं। कोई फॉरेन में लोग रहते हैं तो आपके घर में भी लोग आए होंगे फॉरेन से या दूसरे स्टेट से जहाँ पर ठंड है या बहुत ज़्यादा गर्मी है, तो उनको भी एक कभी ना कभी बीमारी हो जाती है, लूज मोशन लग जाता है, वोमिटिंग लग जाती है। तो शरीर अपने आप को बैलेंस करता है, इसलिए ये सब क्रियाएं होती है और ये नेचुरल होती है, नैसर्गिक होती है, इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। तो अगर हम पहले से इन क्रियाओं को कर लें, जैसे कहते हैं कि साल में दो बार शंख प्रक्षालन करनी चाहिए, जो समझदार लोग वो करते भी हैं। एक बार लगभग मार्च या अप्रैल के महीने में, एक बार लगभग सितंबर के बाद अक्टूबर के आसपास लोग करते हैं, ठीक है। तो अगर आप पहले से ये कर लेते हैं शंख प्रक्षालन, तो फिर आपको ना लूज मोशन लगेंगे, ना वोमिटिंग लगेगी, ना आपको कोई और समस्या होगी। तो शंख प्रक्षालन भी बहुत अच्छी क्रिया है, शुद्धि की क्रिया है, ठीक है। धोती की क्रियाएं बहुत अच्छी हैं, नौली ठीक है, त्राटक भी बहुत अच्छा है, कपालभाति की है ना, वातक्रम, व्युत्क्रम, शीतक्रम, तीनों ही क्रियाएं अच्छी हैं। अब कर्म शुद्धि, कर्म शुद्धि का संबंध किससे बताया? यम नियम से बना बताया है। तो देखिए, यम नियम से कर्म की, कर्मों की शुद्धि बताई है। कर्म कितने प्रकार के होते हैं? मोस्टली तीन प्रकार के होते हैं। एक कौन से होते हैं? संचित कर्म होते हैं, जो कई जन्मों के होते हैं ना, पिछले कई जन्मों के जो कर्म होते हैं वो संचित होते रहते हैं। दूसरे, उनका कुछ अंश जो मिलता है वो प्रारब्ध कर्म होते हैं, है ना। कई बार कोई अंधा बच्चा पैदा हो गया जिसके कंधे में कोई प्रॉब्लम है, आंखों में कोई प्रॉब्लम है, है ना, बचपन में जो प्रॉब्लम्स मिलती हैं हमें, वो प्रारब्ध कर्म है। और कुछ होते हैं क्रियमाण कर्म तीसरे, यानी एक संचित कर्म जो कई जन्मों के संचित होते हैं, उसका थोड़ा सा अंश हमें किसमें मिलता है? प्रारब्ध कर्म में, जो जन्म के समय होते हैं। और तीसरा क्रियमाण कर्म जो भविष्य में हमें मिलेंगे, जिनका रिजल्ट हमें भविष्य में मिलेगा। जैसे आप ट्रेन में जा रहे हैं, आपने टिकट नहीं कटाया तो हो सकता है आपका जुर्माना लग जाए, आपको टीटी पकड़ ले, है ना। आ, जैसे बीज आपने बोए हैं उसका परिणाम आप मिलेगा, जैसे आपने पढ़ाई की है उसका भविष्य में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। आपके मार्क्स कितने आएंगे वो आपके आ, इस समय के क्रम के ऊपर निर्भर करता है ना। तो यम कितने हैं? पांच हैं। कौन कौन से हैं? शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान, है ना। ये पांच यम है, यूनिवर्सल है, सार्वभौमिक है, वो कहीं भी रहकर हम पालन कर सकते हैं। नियम कितने हैं? ये भी पांच हैं। कौन कौन से हैं? कौन कौन से नियम हैं आप बता सकते हैं तो लिखिए आप।
सोच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान, ये नियम है। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, ये क्या है? यम है। ठीक है, यम कौन से हैं? अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। और नियम कौन से हैं? शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान। तो इनको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो कहीं किसी से आपकी मन की शुद्धि होगी, किसी में आपकी तन की शुद्धि होगी, किसी में आपके विचारों की शुद्धि होगी। तो ये सारी जो शुद्धियां हैं ये कर्म शुद्धि का ही भाग है, इनमें विस्तार से आप लिख सकते हैं। घट शुद्धि, घट शुद्धि यानी घट किसको कहा है? शरीर को कहा है। शरीर को एक घड़े के समान माना है, यानी है ना, घट शुद्धि बोलते हैं किसमें? घेरंड संहिता में। घेरंड संहिता में शरीर को क्या है, क्या कहा है? घट शुद्धि। किसने कहा है? महर्षि घेरंड ने। किसके सामने कहा है? राजा चंड कपाली, है ना। चंड कपाली जाते हैं ना तत्व ज्ञान की प्राप्ति के लिए महर्षि घेरंड के आश्रम में, तब महर्षि घेरंड उन्हें घट शुद्धि के बारे में बताते, कहते हैं शरीर है ये घड़ा है, इसको जैसा आकर हम देना चाहें वो दे सकते हैं। ठीक है, तो घट शुद्धि का के बारे में थोड़ा सा आपको लिखना है कि घट क्या होता है। फिर घट का मतलब शरीर होता है, शरीर की शुद्धि किससे होती है? षटकर्म से होती है ना। वो एक सूत्र है घेरंड संहिता में भी और हठ प्रदीपिका में भी कि जिनमें अतिरिक्त फैट है, कफ है, उनकी शुद्धि षटकर्म से होती है ना। फैट कम होता है, शरीर सुडोल होता है, है ना, तो शरीर मन की शुद्धि करता है षटकर्म। स्नायु शुद्धि, स्नायु का मतलब क्या होता है? स्नायु तंत्र होता है ना, नर्वस सिस्टम, है ना, नर्वस सिस्टम, स्नायु तंत्र यानी तंत्रिका तंत्र, सेंट्रल नर्वस सिस्टम सुना है ना आपने, जिसमें ब्रेन होता है, नाउस होती हैं, नाड़ियाँ होती हैं। तो नाड़ियों, नस नाड़ियों की जो शुद्धि है वो किससे होती है? आसनों से होती है। तो आसनों के प्रकार भी आप लिख सकते हैं, स्टैंडिंग पोस्चर है, सिटिंग पोस्चर है, प्रोन लेइंग पोस्चर है, एब्डोमिनल लेइंग पोस्चर्स है, स्पाइन लेइंग पोस्चर है, बैलेंसिंग पोस्चर है, ट्रेडिशनल पोस्चर्स हैं, ये अलग अलग प्रकार के आसन्स हैं। तो उनसे करने से हमारी नस नाड़ियाँ खुल जाती हैं, नर्वस नर्वस सिस्टम के लिए बहुत ही अच्छा है। तो स्नायु जो शुद्धि है वो नर्वस सिस्टम का ही एक भाग है। प्राण शुद्धि की अगर मैं बात करूँ तो प्राण शुद्धि किससे होगी? प्राणायाम से होगी, है ना। हमारे जो पंच प्राण है, पंच उपप्राण है, उन सभी की जो शुद्धि है वो प्राणायाम से होती है। जो प्राणमय कोश है उसकी शुद्धि भी प्राणायाम से होती है ना। तो क्योंकि प्राण हमारे मुख्य हैं, जो श्वास हम ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं, ये क्या है? प्राण है। और ऑक्सीजन क्या है? प्राण वायु है। ठीक है, तो प्राण वायु है जिसकी वजह से हम जीवित हैं। ठीक है, और उन प्राणों को नियंत्रित करना ही प्राणायाम है। प्राण प्लस आयाम, प्राणों को नियंत्रित करना, प्राणों को कंट्रोल करना, प्राणों को व्यवस्थित करना, प्राणों को संतुलित करना ही प्राण शुद्धि है। और फिर इसमें आप नाड़ी शोधन करते हैं, कपालभाति करते हैं, अनुलोम विलोम करते हैं, भ्रामरी करते हैं, तो ये सभी जो प्राणायाम है ये प्राणों की शुद्धि करते हैं ना, इससे वायु फिल्टर होती है, आपके लंग्स ठीक से काम करते हैं, है ना, आपका एच बी अच्छे से बनने लग जाता है। तो जैसे आपके प्राण शुद्ध होंगे, आपके प्राण प्यूरिफाई होंगे, किसके द्वारा? प्राणायाम की विभिन्न क्रियाओं के द्वारा। तो धीरे धीरे शरीर के ऑर्गन्स भी एक्टिव हो जाएंगे, शरीर के ऑर्गन ऑर्गन्स भी काम करने लग जाएंगे। तो आप इसमें प्राण शुद्धि में विभिन्न प्रकार के प्राणायामों का वर्णन कर सकते हो। तो प्राण शुद्धि में मोस्टली मैं बात करूं तो भस्त्रिका ठीक है, भ्रामरी ठीक है, सूर्यभेदी भी ठीक है, मूर्छा भी ठीक है, प्लावनी भी ठीक है, है ना, और शीतली शीतकारी भी अच्छा है। ये सभी जो प्राणायाम है इनसे प्राणों की शुद्धि होती है, है ना। प्राणवायु कहते हैं ना ऑक्सीजन, तो प्राणवायु हमारी शुद्ध हो जाती है। तो प्राणवायु शुद्ध होगी तो भीतर के जो फेफड़े हैं, है ना, हमारी नाड़ियां हैं, कहा है ना, हठ योग ग्रंथों में बेहतर हजार नाड़ियाँ शुद्ध होती है। तो कब होती हैं? जब आप प्राणायाम करते हैं। ऐसे ही हमारे दूसरे ग्रंथों में बताया है, प्रश्नोपनिषद में बताया है, बहत्तर करोड़ बहत्तर लाख दस हज़ार दो सौ दस नाड़ियाँ शुद्ध होती हैं, है ना, प्राणायाम से। किसी में बताया है साढ़े तीन लाख शिव संहिता में नाड़ियाँ शुद्ध होती हैं। तो प्राणायाम इतना सूक्ष्म है कि नाड़ियों को भी शुद्ध करता है। इंद्रिय एंड मना शुद्धि, हमारी इंद्रियां होती हैं कौन कौन सी हैं सेंस ऑर्गन्स, आँख, नाक, कान, जीवा, त्वचा, इनकी शुद्धि किससे होगी? और मन की शुद्धि, मन क्या है? एक अलग है, इसको छठी इंद्री भी कहते हैं, है ना, और ये इन सब इंद्रियों का स्वामी भी है, है ना। मन और इंद्रिय मिलकर ही कार्य करती हैं, सभी इंद्रियों का स्वामी भी है, मन इंद्रिय मिलकर कार्य करती हैं, इसलिए उसको उभयात्मक इंद्रिय भी कहा जाता है। यानी ये उन इंद्रियों का स्वामी है, गुरु है, जो इंद्रियों के सहारे ही काम करता है। तो प्रत्याहार का क्या मतलब होता है? विड्रॉल दी सेंसेस, जो हमारी ज्ञानेंद्रियां हैं उनको विड्रॉल कर लेना, उनको बहिर्मुखी होती हैं, वो नेचुरल है, आंखें बाहर देखना चाहती हैं, कान सुनना चाहते हैं, त्वचा स्पर्श करना चाहती हैं, जीवा टेस्ट लेना चाहती है। तो प्रत्याहार में क्या है, इन सभी बहिर्मुखी इंद्रियों को क्या कर देना, अंतर्मुखी कर देना, अंदर की तरफ खींच लाना, है ना। प्रति प्रत्याहार मतलब प्रति प्लस आहार, जो इनका आहार है इंद्रियों का उसको प्रति कर देना, यानी उनको विपरीत कर देना, उनको डाइवर्ट कर देना, है ना। तो वो क्या है, प्रत्याहार है। तो प्रत्याहार करेंगे धीरे धीरे, है ना, तो क्या होगा, इंद्रियों की मन की शुद्धि होने लग जाएगी, है ना। फिर इसके बाद मन, बुद्धि और अहंकार और चित्त शुद्धि। मन, बुद्धि, अहंकार चारों मिलकर क्या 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 कहलाते हैं, बताइए आप मुझे। मैंने एक वीडियो में बताया भी था कि मन, बुद्धि, अहंकार और चित्त चारों मिलकर क्या कहलाते हैं, मुझे वीडियो में लिखकर आप इस कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझे बताएंगे। और चित्त किसे कहते हैं, ये भी मुझे बताएँगे कौन कौन से शामिल है चित्त में। तो इनकी शुद्धि किससे होती है? धारणा, ध्यान और समाधि। धारणा क्या है? देश बंध से चित्त से धारणा। मन को किसी स्थान विशेष पर, वो शरीर के अंदर भी हो सकता है, शरीर के बाहर भी हो सकता है। टिकाना बांधना क्या कहलाता है? धारणा कहलाता है। सबसे पहले तो मन टिकता ही नहीं है, मन की कंसंट्रेशन ही नहीं होती है। फिर ध्यान क्या होता है कि जहाँ पर मन को टिकाया है, तत्तर प्रत्येक तानता ध्यानम, जहाँ पर मन को टिकाया है, बांधा है, रोका है, वहाँ पर एक तानता सी बनी रहे, वो ध्यान है है ना। और फिर समाधि क्या है? उसमें खो जाना, उसमें लीन हो जाना, वो क्या है? समाधि। यानी मन को एक स्थान पर टिकाना धारणा है, टिकाए रखना ध्यान है, और उसमें खो जाना क्या है? समाधि है। तो अगर आप धारणा करते हैं, ध्यान करते हैं और समाधि की अवस्था तक आप पहुँचते हैं, तो स्वाभाविक है आपकी प्रत्याहार करेंगे तो सीधी बात आपकी इंद्रिय और मन की शुद्धि होगी। जब आपने प्रत्याहार कर लिया पूरा, तो फिर आपका मन और बुद्धि भी नियंत्रित हो जाएँगे, आपका इगोस्टिक भी नियंत्रण हो जाएगा, और फिर आप जब समाधि तक पहुँच जाएँगे तो चित्त, चित्त की वृत्तियों का निरोध तो हो ही जाएगा, है ना। वो कहा है ना चित्तवृत्ति निरोध, योग क्या है? चित्तवृत्तियों का निरोध, तो चित्त की वृत्तियों का निरोध हो जाएगा तो आपको समाधि की अवस्था अपने आप ही मिल जाएगी, ठीक है। फिर अगली जो यूनिट है तीसरी, yogic principles of practices of healthy living. तो सबसे है पहले इसमें dietary regulation according to Hatha Yoga and Bhagavad Gita. तो डाइटरी रेगुलेशन का मतलब हो गया आहार विनिमय, है ना। आहार विनिमय का मतलब होता है कि, आ, कि quantity of food and drink consumed, मतलब हमें कितना आहार खाना है ना, कैसा आहार खाना है, कितना आहार खाना है, कितनी क्वांटिटी में लेना है, सत है ना, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण के अकॉर्डिंग लेना है, वो सब डाइटरी रेगुलेशन में आते हैं ना। डाइट के क्या क्या रूल रेगुलेशन है वो सब आते हैं, है ना। रित बुक, हित बुक, मित बुक, ये सब चीजें इसके अंदर आती हैं। तो हठ योग और भगवत गीता के अनुसार क्या बताया, तो देखिए हठ योग में कौन कौन से ग्रंथ आते हैं, हठ प्रदीपिका और घेरंड संहिता, दोनों में बहुत अच्छे से बताया गया है। तो हठ प्रदीपिका में और घेरंड संहिता में क्या बताया है, पथ्य और अपथ्य बताया है, है ना, यानी हितकारी और अहितकारी। पथ्य क्या है, जो हमारे शरीर के अनुकूल है, जो हमारी प्रकृति के अनुकूल है, जो साधना में उपयोगी है, जो हमारे लिए हितकारी है, वो पथ्य है। अपथ्य क्या है, जो अहितकारी है, जो हमारे लिए अच्छा नहीं है, जो हमारे लिए अनुपयोगी है, जो हमें दिक्कत करता है, वो अपथ्य है, अहितकारी है, अनुपयोगी है ना, यूजलेस है। ऐसा आहार का सेवन हमें नहीं करना चाहिए। जो भी गरिष्ठ भोजन है, जो भी ऑयली भोजन है, है ना, जो भी फास्ट फूड है, जो भी जंक फूड है, जो भी तामसिक प्रवृत्ति का भोजन है, जो भी राजसिक प्रवृत्ति का ज़्यादा मिर्च मसाले युक्त भोजन है, है ना, जो भी ज़्यादा खट्टा है, ज़्यादा कड़वा है, है ना, ये ये सब किस में आते हैं, ये सब इसी में ही आते हैं, खट्टा मीठा ज़्यादा, ठीक है।
और हितकारी क्या है, जो बताए भी ना, सुसनिग्ध सुमधि सुमधुर, जो मीठा हो, है ना, चिकना हो, है ना, हल्का हो, सुपाच्य हो, वो सब कौन सा आहार है, वो पथ्य है, हितकारी है। और ऐसे ही मिताहार के बारे में कहा गया है ना, मिताहार का मतलब बैलेंस डाइट, संतुलित आहार, यानी आपकी सुपाच्य हो, आपकी भूख के अनुकूल हो, ठीक है, और जिसमें सभी तरह के पोषक तत्व विद्यमान हो, ठीक है, वो क्या है, मिताहार है, संतुलित आहार है, बैलेंस डाइट है, जिसके अंदर सम मात्रा में सभी संतुलित पोषक तत्व विद्यमान हो। इसमें सात्विक भोजन की बात की है, है ना, यहाँ पर आ, मांस मीट की बात नहीं की गई है ना, मांस मीट का मतलब नॉन वेज की बात यहाँ पर नहीं की गई है ना, वेजिटेरियंस की बात की है ना, शाकाहारी भोजन की बात की है। इसमें खाना बनाने से लेकर खाना खाना परोसने तक, खाना खाने तक सब नियम दिए गए, कैसे आपको खाना खाना है ना, कैसे खाना बनाना है, कितनी देर पकाना है और कितना हिस्सा खाना खाना है ना। आप बताना मुझे घेरंड संहिता में कितना बताया है कि कितना प्रतिशत वायु के लिए भाग खाली छोड़ना है, कितना प्रतिशत अन्न के लिए खाली छोड़ना है, है ना, और भूख से कितना हमें खाना है। ये घेरंड संहिता में बहुत अच्छे से बताया, आप मुझे बताना इसमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। तो ऐसे ही भगवत गीता, भगवत गीता में कौन से भोजन की बात की है, भगवत गीता में सात्विक, राजसिक और तामसिक भोजन की बात की है। सात्विक भोजन बहुत ही शुद्ध होता है, बहुत ही पवित्र होता है, बहुत ही दिव्य होता है, बिना मिर्च मसाले का होता है, है ना, जिसको खाने के बाद कोई उत्तेजना नहीं होती है, है ना, जो योग साधना में भी उपयोगी होता है, ठीक है। तो दूसरा राजसिक, राजसिक मिर्च मसाले युक्त होता है, है ना, जो ज़्यादा oily, fast food, junk food, ये सब उसी में आता है। और तामसिक क्या होता है, तामसिक वो भोजन होता है जो नहीं होता, जूठा है, जो बासी भोजन है, ये सब तामसिक भोजन में आता है, ठीक है। आगे बात करते हैं षटक्रिया एंड तत्व शुद्धि। षटक्रिया की बात हम पहले भी कर चुके हैं। षट का मतलब छः और क्रिया का मतलब क्रियाएं होती हैं, छह विधियां होती हैं, धोती, बस्ती, नेति, नौड़ी, त्राटक, कपालभाति। फिर इसके कई प्रकार हैं, है ना। इन सब प्रकारों को अगर मिला दे हम घेरंड संहिता के अकॉर्डिंग तो कितने प्रकार हो जाते हैं, ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में आप लिख के बताना कि सर टोटल षटक्रम की इतनी क्रियाएं बनती है घेरंड संहिता के अंदर, है ना। फिर धोती के प्रकार होते हैं, धोती के टोटल कितने प्रकार है ये भी मुझे आप बताना, ठीक है। तो हठ रत्नावली में भी शुद्धिकरण की एक दो क्रियाएं ज़्यादा बताई ना, अष्ट अष्ट शुद्धि की बात की है ना हठ रत्नावली में। अष्ट शुद्धि में कौन सी दो शुद्धि जोड़ी है वो भी आप मुझे बताना, ठीक है।
तो तत्व शुद्धि का मतलब, तत्व का मतलब क्या है भाई? हमारा शरीर पंच तत्वों से बना है, पंच महाभूत से बना है। तो पंच तत्वों की पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु, आकाश की शुद्धि किससे हो जाती है? षट क्रियाओं से हो जाती है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट यूनिट है, काफ़ी स्टूडेंट्स का कॉल आया था। मोनिका सुनी जी की इच्छा थी कि सर तीसरी चौथी यूनिट को ज़्यादा डीप कराना, अच्छे से कराना। दो यूनिट तो फिर भी हमें समझ में आती हैं, सभी स्टूडेंट्स चाहते हैं। तो देखिए षट क्रिया आप थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हैं, जिनका वर्णन घेरंड संहिता, हठ प्रदीपिका और हठ रत्नावली में मिलता है। हठ योग की दो तीन पुस्तकें और हैं, उनका हम ज़्यादा जिक्र नहीं करेंगे। तत्व शुद्धि, तत्व का मतलब क्या होता है? एलिमेंट्स। तो हमारा शरीर है मुख्य रूप से किन तत्वों से मिलकर बना है? पांच तत्वों से बना है। आध्यात्मिक शरीर की बात करें तो भी पांच तत्वों से मिलकर बना है। अगर हम साइंस की गहराई में जाएंगे तो बहुत ज़्यादा तत्व है ना, आजकल तो 112 तत्वों से भी ज़्यादा तत्व है ना। सारे कहते हैं ना, यथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे तथा पिंडे यथा ब्रह्मांड। जो कुछ इस ब्रह्मांड में है वो सारा इस शरीर में है, इस देह में है, इस पिंड में है। तो इस देह में, इस शरीर में, इस पिंड में वो सब कुछ है जो बाहर है, लेकिन फिर भी सारे पंच तत्वों में ही समाहित हो जाते हैं। तो पंच मुख्य तत्व है जिनको हम जानते हैं, समझते हैं, ठीक है। तो पंच तत्वों से जोड़ के भी शुद्धि क्रियाओं को आप लिख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> देखिए आप, बस्ती से कौन से तत्वों की शुद्धि होती है? आपका मूलाधार के लिए अच्छा है। दूसरा त्रिदोष नाशक है। क्या आपकी बस्ती त्रिदोष नाशक है? तो त्रिदोषों का तो समन हो ही रहा है, साथ में किस क्रिया के लिए उपयोगी है, कौन से तत्व के लिए उपयोगी है? सीधी बात है, मूलाधार। मूलाधार किससे रिलेटेड है? मूलाधार आपके पृथ्वी तत्व से। मैंने बताया ना, पांचों जो चक्कर है उनका संबंध तत्वों से भी है। अगर अब इसकी मैं बात करूं धोती की, धोती क्या करती है? आपके कौन से तत्व को शुद्ध करती है? धोती का मतलब होता है धोना, है ना, हृदय धोती होती है। तो किसके लिए है? हमारे प्राणों से रिलेटेड है। ऐसे ही मैंने एक बार बताया था आप लोगों को ना, ऐसे ही नेति की बात करूं तो नेति किसको, नासिका को, नासिका किससे संबंधित है? प्राणवायु, प्राणों से संबंधित है, तो प्राणों को शुद्ध करती है, है ना। नेति क्रिया किसको शुद्ध करती है? प्राणों को शुद्ध करती है। तो प्राणों का संबंध किससे? वायु से है, तो वायु तत्व की शुद्धि हो गई। नोली, नोली किसको शुद्ध करती है? नोली पेट के आसपास के अंगों को शुद्ध करती है। तो पेट के अंगों के आसपास का कौन सा भाग है? आप समझ गए होंगे, अग्नि, अग्नि को प्रज्वलित करती है, तो अग्नि तत्व को शुद्ध करती है, है ना, अग्नि को ठीक करती है, बैलेंस करती है। तेरह अग्नि हमारे शरीर में, तो उन अग्नि को बैलेंस करने का काम कौन कर रहा है? षटक्रिया की कौन सी क्रिया कर रही है? नौली क्रिया। त्राटक, त्राटक किसकी शुद्धि करता है?
त्राटक आपके आकाश तत्व की शुद्धि करता है। किसकी? आकाश तत्व की, ठीक है। और कपालभाति भी आपके श्वसन तंत्र की शुद्धि करता है, आपके मतलब वायु तत्व की भी शुद्धि करता है, आपके आकाश तत्व की भी शुद्धि करता है, ठीक है। तो सभी क्रियाएं हमारे किसी न किसी तत्व को जरूर शुद्ध करती हैं, तो वो सब आप लिख देना इसमें। आसन for mind body and spirit. देखिए मैं अक्सर कहता भी रहता हूँ कि दुनिया में जितनी भी व्यायाम पद्धतियाँ हैं वो शारीरिक पक्ष पर ज़्यादा बल देती हैं, है ना, और जितनी भी चिकित्सा पद्धतियाँ हैं वो कहीं ना कहीं शरीर तक ही सीमित हैं, जबकि योग है और योग की जो क्रियाएं हैं, योग का मतलब खाली योग नहीं है, यहाँ पर अष्टांग योग भी है, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान, यहाँ पर आसन प्राणायाम मुद्राएं भी हैं, है ना, ध्यान भी है, सब चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। तो वो क्या करती हैं, वो आपके शरीर मन और आत्मा तीनों को शुद्ध करती हैं, तीनों के लिए उपयोगी हैं, तीनों के लिए लाभकारी हैं, ठीक है। तो आसन आपके शरीर के लिए भी अच्छे हैं, आपके मानसिक रोगों के लिए भी अच्छे हैं, मानसिक विकास के लिए भी अच्छी हैं, आपके शरीर के लिए और शारीरिक रोगों के लिए भी अच्छे हैं, और आपकी स्पिरिट का मतलब यहाँ पर क्या है, आत्मा, आपकी आत्मा के विकास के लिए भी उपयोगी है। यानी आसनों से क्या होता है, सर्वांगीण विकास होता है। किसका विकास होता है, शरीर मन और आत्मा का विकास होता है। तो आसन, आसनों का एक वैज्ञानिक पक्ष भी होता है, आसनों का आध्यात्मिक पक्ष भी होता है, आसनों आसनों का एक आत्मिक पक्ष भी होता है ना। आदमी के मन को भी ठीक करते हैं, आदमी के तन को भी ठीक करते हैं, और आदमी की बुद्धि को भी ठीक करते हैं, आदमी की आत्मा को भी ठीक करते हैं। तो आप इसमें लिख सकते हैं, है ना, आसन क्या होते हैं, आसन क्या है। महर्षि पतंजलि जी कहते हैं ना, स्थिरम सुखमासनम, शरीर की स्थिर और सुखप्रद जो स्थिति है वो आसन है, स्टेबिलिटी विद हैप्पीनेस, है ना। अगला है प्रैक्टिसेस फॉर प्राणायाम, प्राणमय कोश, प्राणायाम से ये चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं कि प्राणायाम में अलग अलग प्रकार जो होते हैं वो प्राणमय कोश से तो उनका सीधा संबंध है, क्योंकि प्राणमय कोश अन्नमय, प्राणमय, मनोमय, विज्ञानमय, आनंदमय, पांच कोश है। तो प्राणमय कोश का नंबर दो पर है। तो प्राणमय का सीधा संबंध किससे, प्राण से। प्राण का संबंध किससे, प्राणवायु से। प्राणवायु को कंट्रोल कौन कर रहा है, प्राणायाम कर रहा है ना। प्राणायाम से हम उसको नियंत्रित करते हैं, उसको कंट्रोल करते हैं, उनको व्यवस्थित करते हैं। तो जैसे हमारे प्राणवायु कंट्रोल होती है, व्यवस्थित होती है, संतुलित होती है, तो सीधी सी बात है उससे हमारा प्राणमय कोश है वो भी संतुलित होता है, वो भी बैलेंस होता है। तो आप इनमें आप विभिन्न प्रकार के जो भी प्राणायाम है सारे आप लिख सकते हो इसके अंदर। अब definition of mental health and mental hygiene. अब मानसिक मेंटल हेल्थ का मतलब क्या हो गया कि मानसिक स्वास्थ्य, और मेंटल हाइजीन का मतलब क्या हो गया, मेंटल हाइजीन का मतलब हो गया मानसिक स्वच्छता, ठीक है। हाइजीन का मतलब स्वच्छता और हेल्थ का मतलब स्वास्थ्य, यानी मानसिक स्वास्थ्य और मानसिक स्वच्छता क्या है उसकी डेफिनेशन देनी है हमें। तो देखिए मानसिक स्वास्थ्य क्या होता है, डब्ल्यू एच ओ कहता है स्वास्थ्य की वह स्थिति जिसमें किसी व्यक्ति को अपनी क्षमताओं का एहसास रहता है, है ना, वह जीवन कि सभी समस्याओं का और सभी चुनौतियों को सहन करते हुए, सहन कर लेता है और सहन करते हुए अपना जीवन अच्छे से जीते हुए सामाजिक सामाजिक दायित्वों को पूरा करता है। यानी वो मानसिक स्वास्थ्य का मतलब हो गया कि वो एकदम ठीक है, वो संतुलित है, वो खुश है, वो प्रसन्नचित है, है ना। इसकी कोई आधिकारिक ऑफिशियल बहुत डेफिनेशंस नहीं है। तो मानसिक स्वास्थ्य का मतलब वही है, वो व्यक्ति प्रसन्नचित है, है ना। प्रसन्नचित का मतलब ही है मानसिक रूप से स्वस्थ होना, ठीक है। मैत्री करुणा करुणा मुदिता उपेक्षाणाम, ये लिख सकते हैं आप, साधक तत्व है ना, योग सूत्र में लिखे ना, मैत्री करुणा मुदिता उपेक्षाणाम पुण्य पुण्य विषाक्षेपणम, है ना, कि सुखी लोगों के साथ मित्रता का व्यवहार करना, दुखी लोगों के साथ करुणा का व्यवहार, है ना, जो धार्मिक प्रवृत्ति के हैं, साधु संत प्रवृत्ति के लोग हैं, उनके प्रति प्रसन्नचित होना, है ना, प्रसन्नता का व्यवहार, और जो दुष्ट लोग हैं, पापी लोग हैं, उनके प्रति उपेक्षा का व्यवहार करना। तो अगर ऐसा आप करते हैं तो आपका चित्त प्रसन्न रहता है, आपका मन प्रसन्न रहता है, तो आप मानसिक रूप से स्वस्थ रहते हैं, ठीक है। तो चारों चीज़ आप इसमें जोड़ सकते हैं। <clears throat> अब मानसिक हाइजीन क्या है, मानसिक स्वच्छता क्या है, कि <clears throat> मानसिक स्वच्छता का मतलब है कि आप साफ सफाई रखते हो। जैसे कहते हैं ना, कुत्ता बैठता है तो वो भी पूंछ मार के बैठता है, कि आपका जो खाना है, है ना, साफ सुथरा हो, आपके सोने की जगह है वो साफ सुथरी हो, आपका नहाने का पानी है वो साफ सुथरा हो, ठीक है। मतलब आपके शरीर से रिलेटेड जो भी हाइजीन है, आप ब्रश कर रहे हैं, आप आँखों को धो रहे हैं, आप नहा रहे हैं, आप बैठ रहे हैं, आप सो रहे हैं, आप चद्दर ओढ़ रहे हैं, है ना, जिस कपड़े के आप ऊपर सो रहे हैं, जो कपड़े आप पहन रहे हैं, वो सब कैसे होने चाहिए, स्वच्छ होने चाहिए। तो वो स्वच्छ होंगे तो मेंटली या मानसिक रूप से भी आप स्वच्छ रहेंगे ना, स्वास्थ्य स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा। <clears throat> स्वच्छता का पालन करेंगे तो आपका मानसिक स्वास्थ्य अच्छा रहेगा ना। मानसिक स्वच्छता का पालन करेंगे, मेंटली हाइजीन का फॉलो करेंगे तो आप मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे, ठीक है। अगला है fourth unit, yogic principle and practices of healthy living, यानी आप को स्वस्थ रहने के लिए कौन से योग सिद्धांतों का और कौन से प्रैक्टिसेस का पालन करना चाहिए, उसकी अब हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए, attitude change towards yoga through individualised counselling, यानी व्यक्तिगत जो परामर्श के द्वारा योग के प्रति दृष्टिकोण कैसे बदल सकते हैं, ठीक है ना, समझ गए आप। दोबारा से सुनिए, व्यक्तिगत परामर्श के द्वारा, यानी कहते हैं ना काउंसलिंग करना, इंडिविजुअलाइज काउंसलिंग, ठीक है, योग के द्वारा इंडिविजुअल काउंसलिंग करते हैं, है ना, तो उनका दृष्टिकोण कैसे बदल सकते हैं लोगों का हम। जैसे ये वही बातें हैं, जैसे बाधक तत्व हो ना, सॉरी, आ, क्या बोलेंगे उनको, योग की भ्रांतियाँ, मिसकंसेप्शंस अबाउट योग। कुछ लोग कहेंगे ना कि नहीं योग से ठीक नहीं हो सकता, मतलब हम तो एक्सरसाइज कर लेंगे, हम तो ऐसा कर लेंगे, तो वो एटीट्यूड कैसे टुवर्ड्स करें, कैसे हम उसकी दिशा बदल दें कि योग से सब कुछ ठीक होता है, योग से बहुत फ़ायदे होते हैं, योग से आप अपने आप को ठीक कर सकते हैं, योग क्या है उनको बता सकते हैं, साइंस ऑफ लिविंग है, जीवन जीने का विज्ञान है, आप ये भी बता सकते हैं। सामान्य जन के लिए योग जीवन पद्धति है, रोगियों के लिए औषधि है, खिलाड़ियों के लिए और विद्यार्थियों के लिए ऊर्जा का स्रोत है, है ना, एनर्जी बूस्टर है, और जो आध्यात्मिक लोग हैं उनके लिए मोक्ष और मुक्ति का मार्ग है। तो हम उनको योग के बारे में बताएंगे। कब बताएंगे? जब एक एक व्यक्ति की हम काउंसलिंग करेंगे, उनको समझाएंगे और उनको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके हम दिखाएंगे। जब उनको हम योग की क्रियाएं कराएंगे, जैसे आपने भ्रामरी प्राणायाम कराया तो उनको इंस्टेंट रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। आपने अनुलोम विलोम नाड़ी शोधन पाँच मिनट प्राणायाम कराया, उनको तुरंत रिजल्ट मिलेंगे। तो योग की में अगर षटकर्म की कोई क्रियाएं कराते हैं, योग का मतलब सिर्फ आसन प्राणायाम नहीं है, मैं बता चुका हूँ आपको, योग का मतलब आसन प्राणायाम मुद्रा बंध ध्यान सब चीज़ें आती हैं, यम नियम भी आता है उसमें। आप जल नेति कराएंगे तो इंस्टेंट लाभ मिलेगा, है ना। सूत्र नेति कराएंगे, जल नेति है, जैसे किसी को वोमिटिंग की, आ, किसी को कुछ वोमिटिंग समस्या है या पेट की कोई प्रॉब्लम है तो आप उनको कुंजल क्रिया कराते हैं तो इंस्टेंट आराम मिल जाता है ना। तो उससे क्या होगा, उनका योग के प्रति दृष्टिकोण बदलेगा, है ना, उनका योग के प्रति व्यवहार बदलेगा, वो योग को ठीक से समझ पाएंगे, जान पाएंगे। उन, क्योंकि वो सोचते थे कि योग तो साधु संतों के लिए है, योग तो घर में रह के नहीं होता है, ये योग, कुछ लोग कहते होंगे आपको भी ये योग वगैरह भाई हमसे नहीं होते, वो सोचते हैं कि आसन ही योग है, है ना। तो उनका एटीट्यूड हमें बदलना पड़ेगा, किससे? काउंसलिंग करके, परामर्श करके ना। काउंसलिंग का मतलब क्या है? परामर्श करके, उनसे व्यक्तिगत व्यक्तिगत विचार विमर्श करके, उनको साइंटिफिकली ढंग से बताकर, ठीक है। कुछ लोग कहेंगे नहीं हम योग क्या करेंगे, हम तो जिम करके आते हैं, तो उन चीज़ों को हमें बदलना पड़ेगा कि जिम अलग होती है, योग अलग होता है। कुछ लोग कहेंगे नहीं हम तो खेल के आ जाते हैं, हमें योग की क्या जरूरत है, वो बदलना पड़ेगा एटीट्यूड उनका। कुछ लोग कहेंगे हम तो खेतों में काम कर लेते हैं, हमें योग की क्या जरूरत है, वो एटीट्यूड हमें बदलना पड़ेगा। हालांकि ठीक है वो कर रहे हो अच्छी बात है, लेकिन योग इज डिफरेंट, वो शरीर मन और आत्मा का व्यायाम है। अलग अलग चीज़ों में आप लावणी कर रहे हैं, आप और दूसरे खेती के कार्य कर रहे हैं, लेकिन आपको जुकाम है, वो कैसे ठीक करेंगे आप? या लावणी से जुकाम ठीक हो जाएगी या खेत में काम करने से जुकाम ठीक हो जाएगी? तो योग की कुछ क्रियाएं हैं, है, आपका जी मिचला रहा है, है ना, तो आप कुंजल करके ठीक कर सकते हैं, है ना। आपको गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम है तो कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं उन, उन, उनको दबा कर ठीक कर सकते हैं, है ना। आपकी आंतें कमज़ोर है तो उनको कैसे ठीक कर सकते हैं। अब आपको चश्मा चढ़ा हुआ है या आपकी आई साइड वीक है तो उसको कैसे ठीक कर सकते हैं आप, खेल से, लावणी से।
नहीं कर सकते ना। खेल खेल के या खेती बाड़ी में काम करके या कोई दूसरा वो करके, एक्सरसाइज करके हम बड़ा मुश्किल है कि हम आँखों को ठीक कर लें। योग की बहुत सी क्रियाएँ ऐसी हैं जिससे हम आँखों को ठीक कर सकते हैं, चश्मा तक उतार सकते हैं। योग की बहुत क्रियाएँ हैं जिनसे हम अपनी मेमोरी पावर को इंक्रीज कर सकते हैं, मानसिक रूप से हम स्वस्थ हो सकते हैं ना। टेंशन है, है ना, थकान है, उन सब चीज़ों को हम योग से ठीक कर सकते हैं। अब yogic method tackling ill effect of conflict and frustration. तो देखिए, जो लोग हताश होते हैं, निराश होते हैं, तो उनके दुष्प्रभाव होते हैं हताशा निराशा के, उससे यानी कन्फ्लिक्ट जो है या फ्रस्ट्रेशन जो है, उससे निपटने में योग कैसे कारगर है? ये बहुत ज़्यादा कारगर है इसमें तो। कन्फ्लिक्ट जो भी है, फ्रस्ट्रेशन जो भी है, हताशा निराशा परेशानी जो भी है, उनमें योग तो बड़ा अच्छा काम करता है, क्योंकि ये सभी निराशा हताशा ये सब कहीं ना कहीं मानसिक द्वंद्व है, मानसिक परेशानियाँ, मानसिक रोग है। तो ये घर में रहने से, है ना, अकेला रहने से या फैमिली में कोई प्रॉब्लम होने से या कोई रोग होने से समस्याएँ हो जाती हैं। तो योगिक मेथड उसके लिए हम यूज कर सकते हैं। सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि व्यक्ति की प्रकृति कैसी है, है ना, प्रकृति के देखकर ही हमें उनका इलाज करना है। फिर उसकी प्रवृत्ति हमें देखनी पड़ेगी कि वो किस प्रवृत्ति का व्यक्ति है। उसके बाद फिर उनको किस तरह के फ्रस्ट्रेशन है, किस तरह का उनको कन्फ्लिक्ट है, किस किस वजह से वो हताश निराश हैं, उनकी काउंसलिंग करके फिर हम योगिक क्रियाएं उनको करवाएंगे। उसमें षटक्रम की क्रियाएं भी हो सकती हैं, उसमें आसन भी हो सकते हैं, उसमें प्राणायाम भी हो सकता है, उसमें मेडिटेशन भी हो सकता है, उसमें मुद्राएं भी हो सकती हैं, उसमें बंद भी हो सकता है, उसमें योग निद्रा भी हो सकता है, उसमें सूक्ष्म व्यायाम भी हो सकता है, है ना। ये सब क्रियाएं उसके अंदर हो सकती है। तो डेफिनेटली उससे उनका मनोबल बढ़ेगा, उनका उत्साह बढ़ेगा, उनकी जो नर्वस सिस्टम है वो मजबूत बनेगा, है ना, उनके जो रोग हैं वो धुल जाएंगे, ठीक हो जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे हम फ्रस्ट्रेशन और कन्फ्लिक्ट को हम दूर कर सकते हैं योग की विधियों के द्वारा, योग की विभिन्न प्रैक्टिसेस के द्वारा, योग की विभिन्न क्रियाओं के द्वारा। आगे है योगिक काउंसलिंग। योगिक काउंसलिंग भी वही है जो हम पहले जान चुके। योगिक काउंसलिंग में वही है कि पहले हम सुनेंगे जो भी व्यक्ति है कि उसकी प्रकृति कैसी है, उसकी प्रवृत्ति कैसी है, यानी वात प्रकृति का है या पित्त प्रकृति का है या कफ प्रकृति का है। फिर वो पर, प्रकृति प्रवृत्ति यानी उसका एटीट्यूड कैसा है, वो योग पे विश्वास करता है या यूं ही मानता है। कई लोग कहते हैं ना प्राकृतिक चिकित्सा के बारे में, अरे क्या करेगी प्राकृतिक प्राकृतिक चिकित्सा, मिट्टी तो हम वैसे ही खेलते हैं, मिट्टी में तो मिट्टी पट्टी से कुछ नहीं होता, पानी में तो हम वैसे ही नहाते हैं, पानी से कुछ नहीं होता, है ना। तो ये काउंसलिंग हमें करनी पड़ेगी लोगों की।
रोगी के अनुसार भी उनकी काउंसलिंग की जा सकती है। आ, योग के प्रति उन्हें आकर्षित करने के लिए काउंसलिंग की जा सकती है, दवाइयों से छुटकारा पाने के लिए उनकी काउंसलिंग की जा सकती है ना। तो योगिक काउंसलिंग के मतलब योग से जुड़ी हुई जो भी क्रियाएं हैं उनको कराकर उनकी, जैसे किसी को सिगरेट छुड़वानी है, किसी की शराब छुड़वानी है, किसी का गुटखा छुड़ाना है, जो भी लत लगी हुई है उसको, किसी भी तरह की लत हो सकती है, वो योग से डेफिनेटली छूट जाती है, क्योंकि योग से आपके विचारों में शुद्धि आती है। आप थोड़े दिन कुंजल क्रिया करेंगे तो शराब की लत छूट जाती है। आप जलनेति सूत्र नेति करेंगे, मेंटली एटीट्यूड बदल जाता है, आपके व्यवहार में बदलाव आना शुरू हो जाता है। आप बस्ती क्रियाएं करेंगे तो कई तरह के रोग आपके दूर होने शुरू हो जाते हैं। तो योगी काउंसलिंग का मतलब यही है कि हम उनको कोई औषधियाँ या दवाई नहीं देंगे, उन्हें हम क्रियाएं कराकर, उन्हें हम एक्टिविटी कराकर, उन्हें योगिक क्रियाएं कराकर हम ठीक करेंगे, स्वस्थ करेंगे। अब है the secret of Karma yoga. तो देखिए, कर्म के बारे में हम पहले भी जान चुके हैं। कर्म योग का जो रहस्य है बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है, है ना। कर्म योग के बारे में स्वामी विवेकानंद ने बहुत लिखा है। तो the secret of Karma yoga में क्या है, कर्म योग का रहस्य क्या है? तीन प्रकार के कर्म नॉर्मली बताए जाते हैं, संचित कर्म, प्रारब्ध कर्म और क्रियमाण कर्म, ये पहले भी जान चुके हैं। और हमारे शास्त्रों में तो कहा भी गया है कि कर्म ही पूजा है। और एक गाना भी है ना संन्यासी फिल्म का, हेमा मालिनी जी गाती है मनोज कुमार के साथ मिलकर, जरूर सुनना। कर्म किए जा फल की इच्छा मत कर है इंसान, जैसे कर्म करेगा वैसे फल देगा भगवान। यह है गीता का ज्ञान, यह है गीता का ज्ञान। देखिए गीता में भी तीन प्रकार के कर्म बताए हैं, कर्म, अकर्म, विक्रम, है ना। कर्म जो करने योग्य है, अकर्म जो निष्काम कर्म है, विक्रम जो पाप कर्म है, है ना। तो ये योग दर्शन या योग सूत्र में भी चार प्रकार के कर्म बताए हैं। शुक्ल कर्म जो अच्छे कर्म है, और कृष्ण कर्म जो बुरे कर्म है, और शुक्ल कृष्ण कर्म जो मिश्रित कर्म है, जो किसान के होते हैं, है ना, हम सब के होते हैं। और चौथे अशुक्ल अकृष्ण कर्म जो निष्काम कर्म होते हैं। सामान्यतः आगे दे रखा है ना ये अनअटैच्ड एक्शन यानी निष्काम कर्म। सामान्यतः तो दो प्रकार के कर्म होते हैं ना, आसक्त और अनासक्त, है ना, सकाम और निष्काम, दोनों एक ही बात है, सकाम कर्म और निष्काम कर्म, और आसक्त कर्म और अनासक्त कर्म। तो सकाम कर्म का मतलब आसक्त कर्म, आसक्त कर्म का मतलब अटैच्ड एक्शन, अटैच्ड एक्शन का मतलब कि जो भी आप कर्म कर रहे हो उसमें आपका अटैचमेंट है, आप फल चाहते हैं, कुछ ना कुछ चाहते हैं, आप किसी इच्छा से, किसी डिजायर से आप वो कर्म कर रहे हैं, कुछ पाना चाहते हैं, इसलिए वो कर्म आप कर रहे हैं। सामान्यतः गीता में तो कहा है कि व्यक्ति ना चाहते हुए अनायास कर्म कर रहा होता है, है ना, हमारा दिल चल रहा होता है, हमारी पाचन क्रिया चल रही होती है, हमारे श्वास चल रहे होते हैं, तो कर्म तो अनायास चल ही रहे हैं हमारे, खाना पीना सोना उठना जागना सभी कर्म चल रहा है, लेकिन साथ में जब कर्म के साथ आपका आसक्ति जुड़ जाती है, जब आपका अटैचमेंट जुड़ जाता है है ना, जब आप सहकाम कर्मी होते हैं तो आप कोई ना कोई फल चाहते हैं, तो वो आपको अंधकार की तरफ ले जाते हैं, वो अविद्या की तरफ आपको लेके जाते हैं, ठीक है, अज्ञान की तरफ वो लेके जाते हैं। तो अज्ञानियों के जो कर्म है वो क्या है? आसक्त कर्म है, है ना, अटैच्ड एक्शन है, है ना, सहकाम कर्म है, यानी काम की इच्छा है, फल की इच्छा है, वो कुछ प्राप्त करना चाहते हैं इसलिए वो कर्म कर रहे हैं। और यहाँ पर बात की अनअटैच्ड एक्शन यानी निष्काम कर्म, अनासक्त कर्म, अनअटैच्ड एक्शन यानी यहाँ पर कोई इच्छा नहीं है। कहते हैं ना कि जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं, सम अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। जब मेरे अंदर मैं और मेरेपन का भाव था तब हरि नहीं थे, अब मैं और मेरेपन का भाव हट गया, अब हरि आ गए अंदर, भगवान खुद आ गए अंदर, और सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। जब मैंने देखा कि सारा प्रकाश सब कुछ तो अंदर ही है, तो सारा अंधियारा अपने आप मिट गया। तो अनअटैच्ड एक्शन जब आपके अंदर हो जाते हैं, जब आप निष्काम कर्मी हो जाते हैं, निष्काम भाव से जब कर्म करते हैं, यानी जो योगियों के कर्म कहा है, जिन्हें जिन्हें असुकल अकृष्ण कर्म कहा है, ऐसे कर्म जब आप करते हैं, निस्वार्थ भाव से जब आप कर्म करते हैं, तो डेफिनेटली आप मोक्ष मार्गी होते हैं और आपको एक दिन अवश्य मोक्ष मिल जाता है। आगे मैं बात करूं equanimity in success and failure. Equanimity का मतलब होता है समभाव, स्टोइक। कब स्टोइक यानी समत्वम रहना। समत्वम कब रहेंगे? चाहे आपकी सक्सेस हो चाहे फेलियर हो, यानी आप सफल हो चाहे असफल हो, चाहे आपकी हार हो चाहे जीत हो। गीता में भी कहा है ना, योगस्थ कुरु कर्माणि, क्योंकि गीता खुद कर्म प्रधान ग्रंथ है। योगस्थ कुरु कर्माणि संगम तक तदनंजा सिद्धे सिद्धो समभूत्वा समत्वम योग उच्यते। हे अर्जुन, तू योगस्थ होकर, स्थिर होकर, शांत होकर, आसक्ति को त्याग कर, तू अपने कर्म किए जा, फल की इच्छा मत कर, यही तो योग है, है ना, यही तो योग है। मतलब चाहे जीत हो चाहे हार हो, चाहे सुख हो चाहे दुख हो, चाहे जीत हो चाहे हार हो, चाहे मान हो चाहे अपमान हो, यश हो अपयश हो, गर्मी हो सर्दी हो, है ना, जय हो पराजय हो, सभी जो भी विपरीत परिस्थितियां हैं उन सब में अपने आप को समान बनाए रखा। आजकल सबसे बड़ी समस्या यही है कि लोग जीत में पागल और हार में उदास हो जाते हैं। मतलब थोड़ी सी कुछ छूटता है तो सोचते हैं पता नहीं क्या छूट गया, तो लोग बैलेंस नहीं रह पाते हैं, समत्वम नहीं रहना रह पाते। योग से व्यक्ति समत्वम रह, रहने लग जाता है, बैलेंस माइंड हो जाता है, उसका संतुलित माइंड हो जाता है ना। तो जिस व्यक्ति का बैलेंस माइंड हो जाता है, संतुलित माइंड हो जाता है, वो व्यक्ति जरूर सफल हो जाता है, वो व्यक्ति योगी हो जाता है, वो व्यक्ति निष्काम कर्मी हो जाता है। तो इक्वेनिमिटी कब होगी आपकी, स्टोइक आप कब होंगे? जब आप योग साधना करेंगे, जब आप हार और जीत में समान बने रहेंगे। अब हार में हम उदास हो जाते हैं, जीत में हम किसी के काबू नहीं आते हैं। तो इन दोनों परिस्थितियों में हमारे आपको बैलेंस कब करें? धीरे धीरे करेंगे, अभ्यास से करेंगे, है ना। गीता में कहा है ना, ये बीच में मैं बता सकता था आपको आहार के बारे में, है ना।
तो उसमें भी है ये कि ना तय संतु योगो अस्ति न चैकांतयनस्तु न चाति स्वपन शिला से जागृतो न च अर्जुन। आ, कहते हैं छठे अध्याय के सोलहवें श्लोक में कि हे अर्जुन, जो योग है वो न ज़्यादा खाने वाले का, न कम खाने वाले का, न ज़्यादा सोने वाले का, न कम सोने वाले का सिद्ध होता है। योग किसका सिद्ध होता है? योग में सफलता किसको मिलती है? युक्त आहार विहारस्य युक्त चेष्ट से कर्मसु युक्त स्वपन बोध बोधस्य योग भवति दुखा। छठे अध्याय का सत्रहवां श्लोक है कि जिसका जो योग योग मार्ग पे है, योगारूढ़ है, योगस्थ युक्त आहार विहार से, जिसका आहार और व्यवहार, लाइफस्टाइल जिसकी ठीक है है ना, डाइट जिसकी ठीक है, लाइफस्टाइल जिसकी ठीक है, है ना, हित भुक मित भुक के अनुसार भोजन करता है, ऋतु के अनुसार भोजन करता है, है ना, और ऐसा व्यक्ति युक्त आहार विहार से युक्त चेष्टा, जिसकी चेष्टा ठीक है और जिसके क्रम ठीक है, है ना, जिसका सोना जागना ठीक है, जिसके क्रम ठीक है, जिसके स्वप्न ठीक है, जिसके विचार ठीक है, जिसके विचारधारा सकारात्मक, जिसका एटीट्यूड, जिसका दृष्टिकोण सकारात्मक है, ऐसे व्यक्ति का ही योग सिद्ध होता है, ऐसा गीता में कहते हैं। तो मुझे लगता है आज का ये पूरा हो गया है, आज के लिए इतना ही, है ना। आगे फिर किसी वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे। फिर भी आपको कोई डाउट हो, कोई कन्फ्यूजन हो तो निसंदेह निसंकोच आप मुझसे पूछ सकते हैं, है ना। तो डरने की घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों क्यों ज़रूरत नहीं है? अक्सर मैं कहता रहता हूँ, क्या फ़र्क है खुदा और फ़कीर में, क्या फ़र्क है कुछ किस्मत और तकदीर में। अगर कुछ चाहो ना मिले तो समझ लेना कुछ अच्छा लिखा है हाथ की लकीर में। आप सबका सात भाषाओं में धन्यवाद करता हूँ। एरिगेतो स्पेसिबो डंके कैमोन mercy, thank you and at last my mother tongue. आप सबका धन्यवाद। इति ओम शांति शांति शांति।